नमस्कार दोस्तों, मैं आपका मित्र और मार्गदर्शक राजेश शुक्ला एक बार फिर से abhinay maths क्लासेस पर जीएस के सेगमेंट में आप सबका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जीएस को लेकर के जो आपकी चिंताएं थीं कि सर हम लोग टीयर वन एग्जाम में अपीयर होने जा रहे हैं, तो टीयर वन एग्जाम की हमारी तैयारी बहुत अच्छी नहीं है और इस बात की आशंका है कि हमारा पेपर अच्छा हो पाएगा या नहीं, खासकर जीएस के सेगमेंट में। तो इन्हीं चिंताओं को दूर करने के लिए हम लोगों ने एक कमिटमेंट किया आपसे, एक प्रॉमिस किया आपसे, खासकर abhinay sir ने आपसे एक वादा किया कि आपको जीएस का एक ऐसा सेशन दिया जाएगा जिससे आप पूरे पाठ्यक्रम की एक कॉम्प्रिहेंसिव मैनर में तैयारी कर सकें। कम से कम हम आने वाले 20-25 दिनों में पूरे पाठ्यक्रम पर एक नजर डाल सकें और इसी उद्देश्य को पूरा करने के लिए मैंने आपके प्रीवियस ईयर पेपर का एनालिसिस करके एक पेपर डिजाइन किया और फिर एक सेशन स्टार्ट किया जो 25 दिनों तक लगातार चलेगा। तो पिछले तीन दिनों से आप इस सेशन में एंजॉय कर रहे होंगे, आप इस सेशन में बराबर प्रश्नों का सिलसिला देख रहे होंगे कि कैसे कैसे प्रश्न आपके पेपर में आए हैं या आ सकते हैं। तो बहुत संभावित प्रश्नों को लेकर के जो इस बार के टीयर वन एग्जाम में आने की संभावना है, उसी को ध्यान में रखते हुए यहां पर प्रश्न पत्रों का एक सिलसिला शुरू किया गया है। लेकिन उसमें मुख्य उद्देश्य यह है कि सभी प्रश्नों की व्याख्या के माध्यम से, यानी उसका उत्तर भी बताया जाए, उसको डिटेल में एक्सप्लेन भी किया जाए और उसकी व्याख्या के माध्यम से आपको कंप्लीट सिलेबस का एक क्विक रिवीजन मिल जाए। तो जीएस का सेगमेंट आपके लिए चैलेंजिंग होता है क्योंकि ये बहुत वास्ट है, बहुत विस्तृत है, इसीलिए हम कोशिश कर रहे हैं कि यहां पर प्रश्नों के माध्यम से पूरे जीएस के पाठ्यक्रम पर एक नजर डाल सके। इस क्रम में आज आपके सेशन का चौथा दिन है। पहले और दूसरे दिन हम लोगों ने पॉलिटी के कुल मिलाकर लगभग सौ प्रश्नों को हल करने की कोशिश की और उसके माध्यम से उसे 400-500 तथ्यों में तब्दील किया। कल के लेक्चर में मैंने आपको हिस्ट्री पर मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस करवाए और इसमें आपने Ancient India के प्रश्नों को हल किया। तो आज इसी सिलसिले को मैं आगे बढ़ा रहा हूं और हम लोग आज भी प्राचीन भारतीय इतिहास के अति संभावित प्रश्नों पर व्याख्या के माध्यम से तैयारी करेंगे। तो आज का भी हमारा सेशन इसी पर बेस्ड है। यहां पर आप सबको प्राचीन भारतीय इतिहास के कुछ अन्य प्रश्न देखने को मिलेंगे और उद्देश्य यही है कि इन प्रश्नों के माध्यम से पूरे पाठ्यक्रम का एक क्विक रिवीजन किया जाए। तो बच्चों, एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है abhinay maths ऐप पर। आप सब abhinay maths ऐप डाउनलोड कर लें और उसमें जो जीएस फाउंडेशन बैच में लाने वाला हूं उसको आप एंजॉय करेंगे।
तो यहाँ पर सबसे पहले उद्देश्य पूरा करना है टीयर वन एग्जाम पास करने का। तो टीयर वन की तैयारी को ध्यान में रखते हुए मैंने सेशन स्टार्ट किया। चलिए अब बिना विलंब किए आज के प्रश्नों का सिलसिला शुरू करते हैं। तो आपके सामने स्क्रीन पर पहला प्रश्न आ चुका है, इसको आप पढ़ें और फिर मैं इसकी व्याख्या करते हुए आगे बढ़ूंगा। सर एयरफोर्स के लिए बिल्कुल आप कोई भी एग्जाम की तैयारी हो, आपको सभी परीक्षाओं में इसका बेनिफिट दिखाई देगा। और खासकर इसमें जो पूछ रहे हैं कि क्या बीपीएससी में भी हेल्प मिलेगी, बिल्कुल बीपीएससी प्रीलिम्स का भी आप सिलेबस देखें तो जीएस का यही स्तर रहता है, आपको इसका निसंदेह लाभ मिलेगा। तो बच्चों पहला प्रश्न है, जोरबे कल्चर एक चैल्कोलिथिक पुरातात्विक स्थल था जो वर्तमान समय में निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में स्थित है? Jorwe culture was a Chalcolithic archaeological site located in the present day Indian state of, यानी जोरबे एक जगह का नाम है और जोरबे में एक कल्चर डेवलप हुआ, एक सांस्कृतिक अवस्था विकसित हुई, उसी के आधार पर इसका नाम पड़ गया जोरवे कल्चर। तो ये पूछ रहा है वर्तमान में ये यहां पर किस राज्य में है। सर मैंने हिस्ट्री नहीं पढ़ी है तो मैं इसे पढ़ के हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सर पेड कोर्स में हिस्ट्री की कितनी क्लास होगी? बहुत जल्दी आपको अपने पूरे जीएस फाउंडेशन बैच के बारे में विस्तार से बताऊंगा, लेकिन अभी ये उचित समय नहीं है, उचित मंच नहीं है। अभी हम लोग यहां पर टीयर वन को टारगेट करते हुए प्रश्नों को हल कर रहे हैं, तो इस पर बात करते हैं। देखिए सबसे पहले तो बच्चों आपको यहां पर यह मैं बता दूं कि आप भारतीय इतिहास में एक बहुत महत्वपूर्ण अध्याय पढ़ते हैं और वो है भारत की प्राग ऐतिहासिक संस्कृतियां। तो प्राचीन भारत में एक अध्याय आप पढ़ते हैं, प्राचीन भारत की प्राग ऐतिहासिक संस्कृतियां, प्राग ऐतिहासिक संस्कृतियां, Prehistoric cultures, prehistoric cultures of ancient India, of ancient India, ancient India, यानी प्राचीन भारत की ये प्राग ऐतिहासिक संस्कृतियों का एक अध्याय आता है। आप जब एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री पढ़ते हैं तो इसी को हम एक नाम देते हैं। अभी शायद पिछली क्लास में भी मैंने आपको कल वाले डिस्कशन में भी बताया था, इसी को हम कहते हैं स्टोन एज, यानी इसे कहते हैं हम पाषाण काल।
पाषाण काल। फिर आपको शायद यह भी मैंने बताया था कि पाषाण काल की तीन अलग-अलग अवस्थाएं आती हैं, जिसमें से पहली अवस्था को कहा गया है पुरा पाषाण काल। पुरा पाषाण काल, पैलियोलिथिक एज, पैलियोलिथिक एज इसे कहा गया है। दूसरी अवस्था को कहा गया है मध्य पाषाण काल, मध्य पाषाण काल यानी मेजोलिथिक एज, मेजोलिथिक एज इसे कहा गया है। और जो अगली अवस्था आती है इसे कहते हैं नवपाषाण काल, नवपाषाण काल यानी नियोलिथिक एज, इसे नियोलिथिक एज के नाम से जाना जाता है। इन तीनों को मिलाकर ही इसे हम कहते हैं स्टोन एज, और स्टोन एज भारत की प्राग ऐतिहासिक संस्कृति है। दरअसल ये जो टर्म आया बच्चों प्राग इतिहास, इसके बारे में अभी कल हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि इतिहास का वो काल या इतिहास का वो चरण जिसके बारे में जानकारी हमें केवल पुरातत्व से मिले, यानी केवल आर्कियोलॉजिकल सोर्सेस से जानकारी मिले, तो उसी को कहते हैं यहां पर प्री हिस्ट्री। यानी केवल आर्कियोलॉजी से ही हमें पास्ट के बारे में पता चलता। तो हिस्ट्री बेसिकली क्या है? पास्ट के बारे में स्टडी। ह्यूमन बीइंग का पास्ट कैसा रहा, इसी को हम हिस्ट्री कहते हैं। और पास्ट को जानने के हमारे पास दो तरह के सोर्सेज हैं, एक रिटर्न रिकॉर्ड्स है यानी लिखी हुई चीजें हैं, और एक यहाँ आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस हैं यानी पुरातात्विक स्रोत हैं। तो जब इतिहास का कोई ऐसा कालखंड हो जिसके बारे में जानकारी केवल पुरातत्व से मिले, केवल आर्कियोलॉजिकल एविडेंस से मिले, तो उसे प्री हिस्ट्री कहते हैं। अब जैसे भारत के इतिहास में एक ऐसा चरण रहा जब मानव ने पत्थर के औजार या उपकरण बना करके जानवरों का शिकार करके अपना जीवन यापन किया, यानी वो स्टोन के टूल्स बनाते थे, इससे हंटिंग करते थे और इसी से वो सरवाइव करते थे। तो इसीलिए इस पूरे पीरियड को हिस्ट्री में स्टोन एज नाम दे दिया गया। अब इस स्टोन एज का जो लास्ट फेज है वो यहां पर नवपाषाण काल या नियोलिथिक एज है। और इस नियोलिथिक एज में आप देखें, नवपाषाण काल में अगर आप देखें तो आप क्या पाएंगे कि मनुष्य ने पहली बार खेती बाड़ी करना सीखा, यानी कृषि का विकास यहीं पर हुआ था। ये हम लोग पिछली क्लास में भी पढ़ चुके। और इसी में आपको मैंने ये बात भी बताई थी कि यही वो समय था जब इंसान ने धातु का प्रयोग करना सीखा।
यानी उसने मेटल का यूज करना भी शुरू किया। और इंसान द्वारा प्रयुक्त पहली धातु या पहला मेटल कौन सा था? तो मैंने आपको बताया था कॉपर। यानी कॉपर का सबसे पहले यूज किया गया, तांबे का सबसे पहले इस्तेमाल किया गया, जो नौ पाषाण काल का अगला चरण था। तो यहां जैसे ही कॉपर के भी टूल्स बनने लगे, कॉपर के पार्ट्स बनने लगे, तो इसे चैल्कोलिथिक कल्चर कहा गया। यानी इस कल्चर को एक नया नाम दे दिया गया चैल्कोलिथिक कल्चर, और इसी पर आधारित ये प्रश्न पूछा गया है। तो यहां जो आप देख रहे हैं बच्चों, टर्म लिखा हुआ है चैल्कोलिथिक। ये चैल्कोलिथिक अगर हिंदी में लिखा जाए तो इसका मतलब होता है ताम्र पाषाण काल। इसे ताम्र पाषाण काल कहते हैं। बेसिकली ये टर्म इंग्लिश का है और इसको देवनागरी में एज it is translate कर दिया गया, तो इसे ताम्र पाषाण काल कहते हैं। यानी इसका मतलब क्या हुआ कि एज ऑफ, इसे age of copper and stone कहा जाता है। कॉपर एंड स्टोन यानी तांबे और पत्थर के इस्तेमाल की ये अवस्था रही, ये एक साथ ऐसा युग रहा जिसमें दोनों का इस्तेमाल किया गया। तो ताम्र पाषाण काल में आप देखेंगे कई ग्रामीण बस्तियां बसने लगी, ग्रामीण बस्तियां बसाई गई और यहां पर पहली बार गांव बसे जिसमें कच्चे मकान बनने शुरू हुए, यानी रूरल एरियाज का डेवलपमेंट हुआ। इसमें रूरल सेटलमेंट दिखाई देता है, रूरल सेटलमेंट हुए। तो इससे यहां पर एक ऐसे कल्चर का डेवलपमेंट हुआ जिसमें मानव ने स्थायी जीवन यानी स्टेबल लाइफ की शुरुआत की। तो यहां इससे जुड़े कई पुरास्थल मिलते हैं, कई साइट्स मिलते हैं, जिसमें से तीन का नाम बहुत अहम है। इसमें से एक का नाम आपको अभी कल वाली क्लास में मैंने शायद बताया था, एक था इनाम गांव, इसी तरीके से एक और है दायमाबाद, और एक इसमें यहां पर नाम दिया गया है जोरवे। ठीक है, तो ये इनाम गांव हो, चाहे दायमाबाद हो, चाहे जोरबे हो, ये तीन के तीनों पुरास्थल आप देखें तो ये महाराष्ट्र से पाए गए हैं, यानी महाराष्ट्र राज्य से मिले। तो जो प्रश्न इसमें पूछा गया कि जोरवे कल्चर एक चैल्कोलिथिक पुरातात्विक स्थल है और ये किस राज्य में है, तो जोरवे कल्चर इसे नाम इसलिए दे रहे हैं क्योंकि यहां पर ताम्र पाषाणिक संस्कृति के लक्षण मिले और यहीं से ये लक्षण या यहीं से ये संस्कृत फैली, इसीलिए इसे जोरवे कल्चर भी कहते हैं। जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन को हड़प्पा कल्चर भी कहते हैं, क्यों? क्योंकि इंडस वैली सिविलाइजेशन का जो ओरिजिन माना जाता है, जो सेंट्रल पार्ट माना जाता है, वो हड़प्पा रीजन को माना जाता है और हड़प्पा ही वो साइट है जिसकी खोज सबसे पहले हुई थी। तो ऐसे ही ताम्रपाषाणिक संस्कृतियों के कुछ पुरास्थल मिले हैं जिसमें जोरबे एक बहुत महत्वपूर्ण पुरास्थल है जहां से माना जाता है संस्कृत का प्रसार हुआ और ये तीनों पुरास्थल महाराष्ट्र में मिले हैं। तो आंसर यहां पर क्या आपको लगाना है बच्चों? महाराष्ट्र।
तो जिन लोगों ने ऑप्शन ए टिक किया है, ऑप्शन ए लगाया है, वो बिल्कुल सही है। लेकिन इस प्रश्न के साथ यहां पर आपको दो तीन बातें और भी पता चली, जैसे भारत के प्राग ऐतिहासिक काल को, इंडियन प्री हिस्टोरिक कल्चर को किस नाम से जानते हैं, तो इसे स्टोन एज कहते हैं। स्टोन एज का लास्ट फेज क्या रहा है? नियोलिथिक एज रहा। अंतिम चरण इसका नवपाषाण काल कहलाया। इसका अर्ली फेज, प्रारंभिक अवस्था क्या कहलाई, तो अर्ली फेज को पैलियोलिथिक एज, पुरापाषाण काल कहा गया। अर्ली फेज और लास्ट फेज के बीच का जो ट्रांजिशनल फेज है, जो संक्रमण काल है, उसे क्या कहा गया? उसे मेजोलिथिक एज कहा गया। जब मानव ने धातु और पत्थर दोनों का इस्तेमाल करना शुरू किया तो उसे क्या कहा गया? तो चूंकि पहली धातु तांबा थी, फर्स्ट मेटल कॉपर था, तो उसे चैल्कोलिथिक एज कहा गया। और चैल्कोलिथिक एज के अंतर्गत कई यहां पर पुरास्थल प्राप्त होते हैं, जिसमें तीन का नाम बताया, इनाम गांव, दायमाबाद, जोरवे, और ये तीनों महाराष्ट्र राज्य से मिले हैं। सर 25 दिनों में रिवीजन हो जाएगा? तो सचिन जी <clears throat> आप आज चौथे दिन से अनुभव हासिल कर सकते हैं। एक पूरे टारगेट के साथ काम कर रहे हैं। शायद आपको अब तक आभास हो चुका हो कि मैंने कितने अध्यायों को जोड़कर चर्चा कर दी, तो बिल्कुल हो जाएगा, तभी तो ये काम कर रहे हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ आते हैं। अब अगला प्रश्न बहुत ध्यान से पढ़िए और इसको मैच करिए, फिर मैं आगे बढ़ूं। मोहम्मद अमीन जी, बिल्कुल आपको एक दो क्लास फ्री में मिल जाएगी, परेशान मत हो। सर जीएस फाउंडेशन के बारे में एक डिटेल वीडियो बना दो। राजेश चौधरी जी बिल्कुल डिटेल वीडियो बना देंगे और बहुत जल्दी वो डिटेल वीडियो आपसे शेयर भी करेंगे। सबसे पहले आप सब abhinay maths एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, उसी पर यह वीडियो आपको दिखाई देगा और उसमें कुछ फ्री क्लासेस भी आपको दिखाई देंगी, जिससे आपको अंदाजा लग जाए कि जीएस फाउंडेशन बैच क्या है, कितने दिन चलेगा, कैसे लेक्चर प्लानिंग है, सब कुछ विस्तार से बताऊंगा। इस प्रश्न का उत्तर दीजिए। यहां पर आपको क्या करना है, लिखा है मैच द फॉलोइंग। एक तरफ लिस्ट में एबीसीडी में चार नाम है और एक तरफ लिस्ट में यहां पर वन टू थ्री फोर करके चार ऑप्शंस हैं। मोहनजोदाड़ो, हड़प्पा, कालीबंगा और लोथल, ये चार साइट्स के नाम दिए गए जो इंडस वैली सिविलाइजेशन के, और ये चार ऐसे यहां पर आप देख रहे हैं संरचनाएं हैं जो यहां से मिली। इसी को मैं हिंदी में भी कर देता हूं, तो आप सामने यहां पर इसका हिंदी ट्रांसलेशन भी देख लीजिए। निम्नलिखित का मेल कीजिए, मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, कालीबंगा, लोथल। फिर लिखा है स्टैचू ऑफ प्रीस्ट, पत्तन, हल के चिन्ह और ग्रेट बाथ। अब इसको आपको मिलाना है, तो चलिए कोशिश करते हैं, देखते हैं कि इसमें क्या सही उत्तर होगा। देखिए स्टैचू ऑफ प्रीस्ट का मतलब हो गया पुरोहित की मूर्ति, पुरोहित की मूर्ति।
ठीक है, तो अगर आपने बच्चों एनसीईआरटी की किताब पढ़ी होगी, खासकर क्लास इलेवेंथ में जो रामशरण शर्मा वाली बुक है उसमें, या फिर क्लास सिक्स की जो एनसीईआरटी की नई बुक है our past, उसका पहला पार्ट, तो उसमें आपने एक चित्र देखा होगा जिसमें एक व्यक्ति का चित्र बना है, उसका आधा धड़ दिखाई दे रहा है, उसकी दाढ़ी जैसे ट्रिमिंग की गई है ऐसा दिख रहा है, और वो एक एम्ब्रॉयडरी वाला साल ओढ़े हुए हैं, उसके एक हाथ का हिस्सा वहां पर मूर्ति में टूटा हुआ है, और ये यहां पर एक पुरोहित की मूर्ति मानी जा रही, एक प्रीस्ट का स्टैचू माना जा रहा है। और ये स्टैचू या ये मूर्ति कहां से मिली है? तो ये हड़प्पा से मिली है। तो आपको सबसे पहला काम क्या करना है कि बी के सामने वन रखना है। अब देखिए, अभी कल की क्लास में भी हम लोग पढ़ रहे थे कि यहां पर आप देखें ग्रेट बाथ, तो ग्रेट बाथ की अगर हम बात करें यानी बृहद स्नानागार की बात करें, बृहद स्नानागार, ठीक है, तो बृहद स्नानागार की अगर हम बात करते हैं तो ये मैंने आपको बताया था कहां से मिला है, ये मिला है मोहनजोदाड़ो से। तो आपको क्या करना है, ए के सामने फोर रखना है, यानी मोहनजोदाड़ो से हमें ग्रेट बाथ मिला है और हड़प्पा से हमें स्टैचू ऑफ प्रीस्ट यानी पुरोहित की मूर्ति मिली है। इसमें से एक यहां पर बच्चे का कमेंट पढ़ रहा हूं, मोदी जी के स्टैचू, तो आप उसकी दाढ़ी देखकर उसे मोदी जी से कंपेयर ना करें, वो हड़प्पा के पुरोहित की मूर्ति मानी जा रही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर इसके बाद काली बंगा, काली बंगा का अर्थ होता है काली चूड़ियां, और यहां से मिला है हल के चिन्ह यानी खेतों की जुताई के साक्ष्य मिले। तो सी को आप यहां पर तीसरे से मैच कर दीजिए, सी को आप थर्ड से मैच कर दीजिए, सी का थ्री हो जाएगा। ठीक, फिर इसके बाद हाँ सर कॉन्स्टिट्यूशन की अब क्लास नहीं होगी, सचिन जी जरूरत पड़ेगी, बिल्कुल होगी, लेकिन 25 दिन का जो पूरा सिलसिला था प्रश्नों का वो इसी शैली में आगे बढ़ेगा। फिर इसके बाद यहां पर आप देखें लोथल, तो लोथल से मैंने बताया था एक डॉकयार्ड मिला है, एक पत्तन मिला है, समुद्र से व्यापार करने का यहां से प्रमाण मिलता है। तो ऐसे में आप क्या करेंगे, डी के सामने टू रखेंगे, तो ए का फोर एक ही जगह पर है, फिर बी का वन, सी का थ्री, डी का टू, यही आपका आंसर हो जाएगा। केवल एक चीज आप जानते थे तो आंसर निकाल सकते थे कि मोहनजोदड़ो से ग्रेट बाथ मिला है। बहुत आसान सा प्रश्न था, ऑप्शन ए इसमें सही होगा। ठीक है, तो इस तरीके से यहां पर कुल मिलाकर के आपको यहां ये कॉलम दिया गया था और ये इधर कुछ कलाकृतियां दी गई थी जिनको मिलाना था। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की तरफ आते हैं।
मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ी इमारत कौन सी है? हम्म मोहनजोदड़ो में नहीं नहीं, अवधेश निषाद जी, आप अपना स्टेटमेंट करेक्ट कर लीजिए, वो हड़प्पा से मिली है, ठीक है? सर, नोट्स कैसे बनाएँ जीएस का, मैं बार बार वीडियो नहीं देख पाता सर, तो आप सब धैर्य रखिए, जीएस फाउंडेशन बैच में आपको नोट्स भी मिलेगा, बना बनाया नोट्स मिलेगा और पूरा डेवलप किया हुआ कंटेंट मिलेगा। आप केवल क्लास फॉलो करेंगे, नोट्स पढ़ने के लिए आपको खुद अवेलेबल कराया जाएगा। मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ी इमारत, तो देखिए मोहनजोदड़ो में जो इमारतें मिली हैं उसमें से अगर प्रमुख इमारतों की बात की जाए तो दो सबसे महत्वपूर्ण है। एक है बृहद स्नानागार, बृहद स्नानागार यानी ग्रेट बाथ, ग्रेट बाथ, और इसी तरीके से एक दूसरी इमारत है यहां से, वो है अन्नागार। अन्नागार, अन्नागार का मतलब जहां पर अनाज रखने का गोदाम था, अनाज रखने का गोदाम, अनाज रखने का गोदाम, अन्नागार यानी ग्रैनरी। तो ग्रेन से बना है ग्रैनरी, ग्रैनरी मिली है। अब देखिए यहां पर प्रश्न ये क्या पूछ रहा है कि मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ी इमारत कौन सी, यानी जिसका क्षेत्र ज्यादा बड़ा, जिसकी संरचना ज्यादा बड़ी है। तो बृहद स्नानागार के बारे में ध्यान दीजिए, ये सबसे महत्वपूर्ण रचना मानी गई है, सबसे महत्वपूर्ण, मोस्ट इंपॉर्टेंट कंस्ट्रक्शन इसे माना गया है। और बृहद स्नानागार के बारे में एक बात और बता दें कि सर जॉन मार्शल ने, सर जॉन मार्शल ने, सर जॉन मार्शल ने बृहद स्नानागार को, बृहद स्नानागार को तत्कालीन विश्व का, तत्कालीन विश्व का, तत्कालीन विश्व का सबसे आश्चर्यजनक, सबसे आश्चर्यजनक निर्माण कहा है, आश्चर्यजनक निर्माण कहा है, आश्चर्यजनक निर्माण कहा है। यानी सर जॉन मार्शल ने इस पर क्या स्टेटमेंट दिया है, जरा इसको आप देखें, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, हो सकता है एग्जाम में यही प्रश्न आ जाए। तो सर जॉन मार्शल, Sir John Marshall ने इसे कहा है most wonderful, most wonderful, most wonderful construction, construction of the contemporary world, of the contemporary world. ठीक है, तो उस समय की दुनिया में अगर देखा जाए तो यहां पर आप कह सकते हैं कि ऐसी संरचना तैयार करना अपने आप में बहुत चैलेंजिंग था। फिर उसके साथ साथ यहां पर आप ये भी ध्यान दीजिएगा कि ये भले ही बहुत महत्वपूर्ण रहा हो, लेकिन जो ग्रैनरी है ये उससे बड़ी है। अनाज रखने का जो गोदाम मिला है इससे बड़ा है, तो ये ग्रेट ग्रैनरी ही इसका आंसर हो जाएगा। यानी आपको आंसर बच्चों बी लगाना था, ये बृहद स्नानागार से यहां पर बड़ा है। बिल्कुल abhinay maths ऐप पर ही आपको इसका पीडीएफ मिलेगा। अगर आप लोग इसका पीडीएफ भी चाहते हैं तो abhinay maths ऐप आप डाउनलोड कर लें, उसी पर आपको यहां पर ये मिलेगा। अन्नागार ऑप्शन में होता तो क्या लगाते सर? तो अन्नागार ऑप्शन में है तो ये ग्रैनरी जो लिखा हुआ है इसकी हिंदी होती है अन्नागार, तो ग्रेट ग्रैनरी ये ऑप्शन में दिया गया, ये SSC के पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है, तो यहां से ध्यान रखिएगा इसी की हिंदी है अन्नागार, ये ग्रैनरी का मतलब ही अन्नागार है और इसीलिए यहां पर आंसर आप लगाएंगे ग्रेट ग्रैनरी। आगे बढ़ा जाए, <clears throat> चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं बच्चों। निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा स्थल भारत में स्थित है? Which of the following Harappan site is located in India? Hmm, Prajwal ji आपका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। हम्म, तो प्रज्वल जी प्रश्न का उत्तर भी दीजिए। सर एंशिएंट हिस्ट्री बोरिंग लग रहा है। राधा जी पढ़ाई को कभी बोरिंग नहीं कहते, पढ़ाई लिखाई दुनिया में सबसे रोचक चीज है क्योंकि आपके पूरे व्यक्तित्व का विकास करती है और साथ में आपके जीवन या भविष्य को भी संवारती है। इसलिए कभी उस काम को बोरिंग मत कहिए जो आपके पर्सनालिटी को डेवलप करे, जो आपके फ्यूचर को डिसाइड करे। ये हमारे ऊपर निर्भर करता हम उसे कितना रुचिकर बनाएं, हम उसमें कितनी रुचि लें। अभी आप चूंकि प्रश्नों के माध्यम से पढ़ रही हैं इसलिए टॉपिक से हो सकता उतना कनेक्ट ना हो पाए, लेकिन जब आप जीएस फाउंडेशन बैच में एक-एक चैप्टर पढ़ेंगी उससे इतना अच्छा कनेक्ट होंगी कि आपको ये सबसे आसान और सबसे रुचिकर लगेगा। प्राचीन इतिहास तो बहुत रुचिकर विषय है जिसमें ऐसी कहानियां हैं जो आपको व्यवहारिक जीवन में भी प्रेरणा देती है। तो थोड़ा धैर्य रखिए, यहां हमारा उद्देश्य कुछ और है, इसलिए हम लोग इस यहां प्रश्न के माध्यम से टीयर वन के महत्वपूर्ण प्रश्नों की चर्चा कर रहे हैं। चलिए आगे बढ़ा जाए।
देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा स्थल भारत में स्थित है? तो अभी पिछली ही क्लास में आपको इसके बारे में मैंने जानकारी दी कि मोहनजोदड़ो कहां अवस्थित है, तो ये पाकिस्तान के, ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत में, ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत में, सिंध प्रोविंस में लरकाना जिले के अंतर्गत स्थित है, लरकाना जिले में स्थित है। तो ये आपने अभी पिछली ही क्लास में पढ़ा, तो ये तो आंसर नहीं हो सकता क्योंकि पाकिस्तान में है। ऐसे गनेरीवाल आपको बता दें ये भी पाकिस्तान में है, ये भी पाकिस्तान में है। और गनेरीवाल ये क्षेत्रफल में इन टर्म्स ऑफ एरिया, क्षेत्रफल का मतलब इन टर्म्स ऑफ एरिया अगर हम बात करें, इन टर्म्स ऑफ एरिया, तो ये लार्जेस्ट साइट में से एक है। लार्जेस्ट साइट में से यानी सबसे बड़ा पुरास्थल इसे माना गया है, सबसे बड़ा पुरास्थल। तो हड़प्पा सभ्यता के बड़े पुरास्थलों में क्षेत्रफल में जो बड़े हैं उसमें गनेरीवाल का नाम भी शामिल है, और ये पाकिस्तान में, तो ये भी आंसर नहीं होगा। सोरतुघई अभी आपको पिछली ही क्लास में बताया था कि हड़प्पा सभ्यता के दो पुरास्थल अफगानिस्तान में भी मिले, एक मुंडी घाट की बात की थी और एक सोरतुघई। तो सोरतुघई यहां पर आप आंसर क्या लगाएंगे, अफगानिस्तान में है, तो ये अफगानिस्तान में, यानी ये भी आंसर नहीं होगा। और इस तरीके से आंसर क्या हो गया बच्चों, डी ऑप्शन, यानी इस प्रश्न का उत्तर जिसने भी डी लगाया था वो बिल्कुल सही है। ठीक है, चलिए बहुत अच्छी बात है। सच में सर बहुत मजा आता है आपकी क्लास करके। मनीष जी बहुत बहुत धन्यवाद। गगन जी आपका भी बहुत बहुत आभारी हूं। बच्चों आप सब इस प्रशंसा से मेरा उत्साहवर्धन करते हैं और आपके इस कहीं ना कहीं उत्साहवर्धन के कारण ही, यानी जो मुझे एक तरीके से आप प्रोत्साहित करते हैं, प्रमोट करते हैं, उससे मेरी ऊर्जा बढ़ जाती कि आपको और अच्छे से करें। तो मधु जी बहुत बहुत धन्यवाद, आप सभी बच्चों का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। चलिए, पाकिस्तान जीत गई सर। <laughs> ठीक है, तो भाई दो दो जगह पाकिस्तान थी इसलिए हो सकता है जीत गए हो। तो भारत भी जीतकर फाइनल में मुकाबला करेगा, चिंता मत करिए, हम भारतीय उन्हें फाइनल में देख लेंगे, फाइनल में निपट लेंगे। आगे बढ़ते हैं, तो इस प्रश्न का उत्तर बच्चों डी हो गया। देखिए ऐसे प्रश्न भी आपके पेपर में आएंगे। कुछ महत्वपूर्ण पुरास्थलों का नाम जरूर याद रखिएगा। जैसे मैं बात करूं अगर कालीबंगा की, तो कालीबंगा, या फिर जैसे बात करूं मैं लोथल की, या फिर मैं बात करूं इसी तरीके से मान लीजिए सुरकोटदा की, ठीक है, या फिर इसी तरीके से मैं बात करूं मान लीजिए धौलावीरा की, ठीक है, धौलावीरा, या फिर इसी तरीके से कुछ अन्य पुरास्थलों के बारे में भी, जैसे मान लीजिए राखी गढ़ी है, ये भी, ये सब ऐसे पुरास्थल हैं जिनका नाम बच्चों आपको याद होना चाहिए, क्योंकि ये सब भारत में पाए गए हैं, भारतीय राज्य क्षेत्र में पाए गए हैं। जैसे कालीबंगा राजस्थान में, लोथल गुजरात में, सुरकोटदा गुजरात में, धौलावीरा गुजरात में, राखीगढ़ी हरियाणा में। तो कम से कम भारत में जो हड़प्पा सभ्यता के, हड़प्पा सिविलाइजेशन के कुछ महत्वपूर्ण पुरास्थल मिले हैं, उनकी लिस्ट बनाकर उन्हें जरूर याद रखिएगा। एग्जाम में कभी-कभी ऐसा भी प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। आगे चलें, अगली क्लास की तरफ बढ़े, सॉरी अगले प्रश्न की तरफ बढ़े। तो अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा और आप सब पढ़कर इसका उत्तर जरूर दीजिएगा। सर SSC जीडी के लिए कोई क्लास? बिल्कुल, यहां पर आप SSC जीडी में भी ऐसे प्रश्न पाएंगे। थोड़ा सा प्रश्नों का स्तर यहां कठिन जरूर है, लेकिन SSC जीडी में इसी से मिलता जुलता कुछ हल्के फुल्के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। चलिए आगे बढ़ा जाए। देखिए कमल जी, परीक्षा को लेकर घबराना क्या, जो तैयार है वो कभी भी युद्ध से घबराते नहीं है। युद्ध अगर सामने आ जाए तो वो उसी मनोबल से लड़ते हैं जैसे अभ्यास के समय लड़ रहे थे। तो अगर आपने तैयारी की है, पूरा साल आपने तैयारी में लगाया है, आपने सही ढंग से पढ़ा है, तो परीक्षा तो आपको महज एक औपचारिकता लगेगी। लेकिन अगर साल भर आपने मेहनत नहीं की, परिश्रम नहीं किया, सही दिशा में मेहनत नहीं की, तो स्वाभाविक है घबराहट होगी। नहीं तो यदि आपकी तैयारी पुख्ता होगी, तैयारी बहुत ढंग से होगी, तो किस बात का घबराना। चलिए इसका उत्तर दीजिए बच्चों, फटाफट आंसर दीजिए आप सब। हम्म, अब मैं आपको बता दूं, लिखा है 1990 में धौलावीरा में खुदाई शुरू की गई थी। देखिए एक चीज और ध्यान दीजिएगा, अभी थोड़ी देर पहले ही मैं बात कर रहा था कि कुछ महत्वपूर्ण पुरास्थल भारत में मिले, जैसे धौलावीरा। तो धौलावीरा एक ऐसा पुरास्थल है जो गुजरात राज्य से मिला। गुजरात में भी ये कहां से मिला है? तो कच्छ जिले से। तो गुजरात के कच्छ डिस्ट्रिक्ट से धौलावीरा एक पुरास्थल मिला है। दूसरी बात इसमें महत्वपूर्ण क्या है कि धौलावीरा एक ऐसा पुरास्थल है, हड़प्पा सभ्यता का एक ऐसा नगर है जो तीन भागों में विभाजित मिला है। तीन भागों में विभाजित, तीन भागों में विभाजित। ये पॉइंट मैं क्यों बता रहा हूं, जरा ध्यान दीजिएगा बच्चों। हड़प्पा सभ्यता की जो नगर योजना थी, यानी हड़प्पा सिविलाइजेशन की जो टाउन प्लानिंग थी, उसमें आप पाएंगे वो प्रायः दो नगरों में विभाजित होते थे। यानी इस पॉइंट को ध्यान दीजिए, ये एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि हड़प्पा सभ्यता की कुछ विशेषताएं हैं। तो इसमें एक है, हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी।
नगरीय सभ्यता थी और प्रायः और इसके नगर और इसके नगर प्रायः दो भागों में बटे होते थे, दो भागों में बटे होते थे, दो भागों में बटे होते थे। ठीक है, कौन कौन से भाग थे? तो इसमें पहला कहलाता था निचला नगर, निचला नगर, और दूसरा कहलाता था दुर्गीकृत नगर, दुर्गीकृत नगर। दो तरह से ये विभाजित होते थे, यानी हम ये कह सकते हैं Harappan civilization, Harappan civilization, civilization was a urban civilization, urban civilization and urban civilization and its town planning, its town planning, town planning was, was sows, town planning was sows, sows its towns were, towns were divided, were divided into two parts, into two parts. कौन कौन से पार्ट्स थे? तो एक यहां पर था लोअर टाउन, लोअर टाउन, और एक कहलाता था सिटाडेल। सिटाडेल, सिटाडेल का मतलब होता है, यहां पर फोर्टिफाइड टाउन की बात कर रहे हैं, फोर्टिफाइड टाउन को सिटाडेल कहा गया है। तो दो तरह के टाउन होते थे, सिटाडेल एंड लोअर टाउन। लेकिन मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको क्या बताया कि धौलावीरा एक ऐसा पुरास्थल था जो तीन भागों में विभाजित था। तो एग्जाम में प्रश्न आ सकता है कि हड़प्पा सभ्यता का वो पुरास्थल कौन था जो तीन भागों में, थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड था। तो बाकी एज यूजुअल अगर आप देखें टू पार्ट्स में डिवाइड होते थे, लेकिन धौलावीरा तीन भागों में यहां पर विभाजित था।
ठीक है, इसके बाद यहां पर आपको मैं बता दूं, हम्म गुरुजी आपके पॉलिटी वाले सेशन के द्वारा पढ़ने से मेरे अधिकतर प्रश्न सही हो रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। अभी तो मैंने बस शुरुआत की है बच्चों, अंजाम तो कुछ और ही होगा, क्योंकि ये तो बिगनिंग है जिसमें मैं केवल प्रश्न पढ़ा पा रहा हूं। जब मैं जीएस फाउंडेशन में आपको पढ़ाऊंगा तो ना आपका जीएस पढ़ने का नजरिया बदल जाए तो आप कहिएगा, क्योंकि मुझे इस बात पर पूर्ण विश्वास है अपने पर कि जीएस को पढ़ाने का आपका अप्रोच सुधार दूंगा, जीएस आपके लिए रुचिकर बना दूंगा और उसके लिए आपको जीएस यहां पर फाउंडेशन बैच में एक अलग अंदाज में पढ़ने को मिलेगा। तो abhinay maths एप्लीकेशन पर मैं 14 नवंबर से जीएस फाउंडेशन बैच की बिगनिंग करने जा रहा हूं और आप अगर उसको बहुत डिटेल में पढ़ लेते हैं जीएस को, तो मैं वादा करता हूं कि आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में बहुत बेहतर तरीके से परीक्षा में सफल होंगे। तो मैं अब एक तीसरी बात बता दूं कि धौलावीरा की खोज की अगर हम बात करें, यानी इसकी डिस्कवरी की बात करें, तो आप पाएंगे कि ये 1967-68 में खोजा गया था और इसकी खोज में जिन्होंने योगदान दिया था, खोजकर्ता की अगर मैं बात करूं तो उनका नाम था जेपी जोशी। जगपति जोशी एक आर्कियोलॉजिस्ट थे, एक पुरातत्वविद थे। जेपी जोशी ने इसकी डिस्कवरी की, इसका एक्सकैवेशन करवाया, लेकिन इसका बहुत विस्तृत उत्खनन यानी बहुत डीप माइनिंग करके या एक्सकैवेशन करके यहां से कुछ यहां रिसोर्सेज पता किए गए, कुछ यहां पर रिलिक्स जमा किए गए। तो इसलिए 1990 में जो उत्खनन की बात कर रहा है, ये 1990 के एक्सकैवेशन की बात कर रहा है, इसके अकॉर्डिंग यहां पर आंसर क्या हो जाएगा, आर एस विस्ट, यानी ऑप्शन ए। तो इसमें बच्चों आपको ऑप्शन ए लगाना था, यानी धौलावीरा यहां पर आर एस विस्ट के द्वारा उत्खनन करवाया गया 1990-91 में, और वैसे इसकी खोज 1967-68 में जेपी जोशी ने की थी, जगपत जोशी ने की थी। फिर एक और बात आपको बता दूं बच्चों, धौलावीरा से एक और चीज मिली है जिसे हम कहते हैं साइन बोर्ड। साइन बोर्ड या इसे हम कहते हैं नाम पट्टिका। नाम पट्टिका का मतलब क्या हुआ, जैसे आप घरों के दरवाजे पर नेम प्लेट देखते हैं, तो ऐसा ही यहां से एक खंडहर से गिरी हुई नाम पट्टिका मिली है, साइन बोर्ड गिरा हुआ है लकड़ी का और उस सॉरी पत्थर का, और उस पर कुछ चीजें इंस्क्राइब्ड है, कुछ चीजें लिखी हैं, तो यहां से अभिलेख भी मिलते हैं। तो कुल मिलाकर के धौलावीरा के संबंध में ये सारी बातें याद रखिएगा। अब एक लास्ट पॉइंट और इस पर हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। धौलावीरा का एक विशेष अर्थ होता है, इसका मतलब होता है सफेद कुआं।
तो अगर आपसे ऐसा कोई प्रश्न आए कि मोहनजोदाड़ो की मीनिंग क्या होती है, तो मोहनजोदाड़ो की मीनिंग होती है मृतकों का टीला। यानी अगर मोहनजोदाड़ो की मीनिंग को लेकर पूछते हैं, एग्जाम में आ गया मोहनजोदाड़ो का अर्थ क्या है, तो इसका मतलब होता है mound of deads. Mound of deads यानी मृतकों का टीला, मरे हुए लोगों से दबा हुआ जो टीला बनता है, तो मृतकों का टीला इसका अर्थ होता है। और इसी तरीके से अगर कालीबंगा के बारे में पूछते हैं कि कालीबंगा की मीनिंग क्या होती है, तो कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ है काली चूड़ियां, यानी ब्लैक बैंगल्स। तो ये सब प्रश्न भी कभी-कभी आ जाते हैं पेपर में, यानी ब्लैक बैंगल्स किसे कहा गया, कालीबंगा को, माउंट ऑफ डेट्स किसे कहा गया, मोहनजोदड़ो को। और एक और पॉइंट आपको क्या बताया, धौलावीरा का अर्थ क्या है, व्हाइट वेल्स यानी कि सफेद कुआं। तो ये सारे तथ्य बहुत महत्वपूर्ण थे। चलिए अगले प्रश्न की तरफ मूव करते हैं, इसको पढ़िए। देखिए कोर्स का ड्यूरेशन आसिफ जी, जो मेरा जीएस का कोर्स है वो पूरे आठ महीने का है। आठ महीने का एक फाउंडेशन कोर्स है और इसमें कुछ लोग साइंस की भी बात पूछ रहे हैं, तो साइंस आपको मैम पढ़ाएंगी। abhinay sir ने मैम को इंट्रोड्यूस किया था, आपने उस दिन मैम से बातें की थी, मैम ने कुछ चीजें आपको बताई भी थी, वो सिलेक्टेड है ऑलरेडी और उनके पास जो अपने तैयारी का एक्सपीरियंस है उसके साथ वो साइंस में आपको गाइड करेंगी। तो साइंस का पोर्शन आपको मैम पढ़ाएंगी, बाकी जीएस का मेजर कंपोनेंट वो मैं ही आपको पढ़ाऊंगा, वो चाहे पॉलिटी है, चाहे हिस्ट्री है, चाहे ज्योग्राफी है, तो इन सब पर मैं आपको लेक्चर दूंगा। तो आप यहां पर फाउंडेशन बैच के बारे में और विस्तार से जानकारी पाएंगे abhinay maths एप्लीकेशन पर। मैं abhinay maths एप्लीकेशन पर जीएस फाउंडेशन का एक डिटेल वीडियो आपको शेयर करूंगा, तो आप वहां पर पूरी तैयारी की रणनीति समझेंगे। चलिए इसका उत्तर दीजिए बच्चों। देखिए पूछा गया है हड़प्पा सभ्यता की प्रसिद्ध नर्तकी की मूर्ति किस पदार्थ का उपयोग करके बनाई गई थी। यहां पर फिल इन द ब्लैंक्स है, यानी कौन सा मटेरियल यूज किया गया जिससे यहां डांसिंग गर्ल स्टैचू बनाया गया। तो जो ये टर्म लिखा है इसे गौर करिएगा, डांसिंग गर्ल स्टैचू यानी नर्तकी की मूर्ति। दरअसल यहां पर हड़प्पा सभ्यता की एक ऐसी मूर्ति मिली है जिसमें एक लड़की नृत्य करती हुई मुद्रा में दिखाई देती है। उसका एक हाथ उसके कमर पर है, उसका एक हाथ उसके सिर पर है, और इसी दृश्य को देखकर, इसी मुद्रा या इसी पोस्चर को देखकर यह माना गया कि यह शायद नृत्य करती हुई यहां पर कोई लड़की है, तो इसे डांसिंग गर्ल स्टैचू कहा गया। अब इसके बारे में आपको बता दूं कि यह मिला कहां से है, तो मोहनजोदाड़ो से मिला है। मोहनजोदड़ो से मूर्ति मिली है।
मोहनजोदड़ो से मिली है। लेकिन प्रश्न ये पूछ रहा है कि ये बनी किस धातु की है, किस मेटल की? तो आपको शायद पिछली क्लास का ये पॉइंट याद हो बच्चों, क्या बताया था? हड़प्पा सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है, इसे कांस्य युगीन सभ्यता भी कहते हैं, यानी इसे ब्रोंज एज सिविलाइजेशन भी कहा जाता है, क्योंकि इन लोगों ने ही ब्रोंज मेटल को इन्वेंट किया था और इसी कारण से इसे कांस्य युगीन सभ्यता कहा गया। तो यहां पर ऑप्शन में आप देख रहे हैं कांसा बी है, यानी आपको ऑप्शन बी लगाना था। तो जिन बच्चों ने भी यहां पर ऑप्शन बी चुना उन्हें पूरा अंक मिलेगा। सर मैं आज अभी सीपीओ शिफ्ट टू में एग्जाम देकर आया, पॉलिटी वाले सारे क्वेश्चंस ऐप ओनली टू वीडियो से पूरे कर दिए। वाह क्या बात है, आपने पूरा मन प्रसन्न कर दिया मेरा कि आपने पॉलिटी में बेहतरीन प्रदर्शन किया केवल दो सेशन में, जबकि मेरा इरादा तो यह है कि आपके लिए ऐसे और सेशन लेकर आता रहूं और आपको बहुत बेहतर तरीके से तैयारी में मदद करता रहूं। अभी चूंकि बच्चों समय थोड़ा सीमित है तो मेरी भी कुछ बाध्यताएं हैं, मेरी भी कुछ लिमिटेशंस हैं, जिसके कारण मैं आपको बहुत विस्तार से नहीं पढ़ा पा रहा हूं। नहीं, मेरे पढ़ाने का अप्रोच बहुत ही सीरियस मोड में होता है, बहुत ही एक्सटेंसिव फॉर्म में होता है। मैं एक-एक चीजों पर आपके कॉन्सेप्ट बिल्डअप करता हूं और आपको पढ़ने के काबिल बनाता हूं। मेरा मानना है कि आप सब यहां पर खुद पढ़कर अच्छा करेंगे, लेकिन मैं आपको एक ऐसा अप्रोच देना चाहता हूं। कोर्स फीस बहुत नॉमिनल है, आप abhinay maths एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, सारे डिटेल वहां पर आपको मिल जाएंगे। आगे बढ़ता हूं अब मैं, चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं बच्चों। राजा अजात शत्रु, फिर फिल इन द ब्लैंक्स है, वंश के शासक थे। King Ajatashatru was the ruler of fill in the blanks dynasty, यानी अजात शत्रु यहां पर किस वंश के शासक थे, ऐसा प्रश्न आपसे पूछा गया है। तो आपको इसका रिप्लाई करना है कि किस डायनेस्टी के रूलर थे। देखिए, जब कोई राजा और उसका उत्तराधिकारी, उसका बेटा, फिर उसका उत्तराधिकारी, उसका बेटा, एक ही परिवार से कई राजा राज करने लगे तो उसे राजवंश या डायनेस्टी कहते हैं। तो ये जो डायनेस्टी है इसके बारे में आप बच्चों प्राचीन भारत के इतिहास में एक टॉपिक पढ़ेंगे, वो है मगध साम्राज्य के राजवंश। मगध साम्राज्य के राजवंश, ये मगध साम्राज्य के राजवंशों से जुड़ा है, यानी dynasties of, dynasties of Magadhan empire.
मगधन एम्पायर, इससे रिलेटेड ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया। तो शायद आप ये भी जानते होंगे कि मगध साम्राज्य का उत्कर्ष यानी मगधन एम्पायर का राइज जिस डायनेस्टी से हुआ था उसका नाम था हर्यंक डायनेस्टी। हर्यंक डायनेस्टी यानी हर्यंक राजवंश। फिर हर्यंक डायनेस्टी के रूल के बाद मगध पर दूसरा राजवंश आया, उसका नाम था शिशुनाग डायनेस्टी। शिशुनाग डायनेस्टी यानी शिशुनाग वंश। और फिर इसके बाद यहां पर तीसरा वंश आया, उसका नाम था नंद डायनेस्टी, नंद वंश। तो हर्यंक वंश, शिशुनाग वंश और नंद वंश, ये सीक्वेंस है। इनके टाइम ही मगध एक साम्राज्य के रूप में खड़ा हुआ। अब हर्यंक वंश में अगर आप देखें तो जो पहला ऐतिहासिक शासक हुआ था इसका नाम था बिंबिसार। इसका नाम था बिंबिसार। ये हर्यंक डायनेस्टी का पहला शासक था और बिंबिसार का उत्तराधिकारी उसका बेटा हुआ जिसका नाम था अजात शत्रु। और फिर अजात शत्रु का बेटा आया उदायन, जिसने इस पर शासन किया। तो यहां पर बिंबिसार आए, चाहे अजात शत्रु आए, चाहे उदायन, ये सब हर्यंक वंश के शासक थे। यानी आपको यहां पर आंसर क्या लगाना था, हर्यंक डायनेस्टी, यानी ऑप्शन ए सही होगा। तो जिन बच्चों ने ऑप्शन ए चुना है उन्हें बिल्कुल सही उत्तर मिलेगा। ठीक है, सही अंक है आपके पास, यानी आपने करेक्ट किया है तो आपको इस पर करेक्ट आंसर के लिए अंक मिल जाएंगे। आगे बढ़ता हूं, अगले प्रश्न की तरफ आता हूं। तो एक चीज फिर ध्यान दीजिएगा बच्चों, हर्यंक वंश के बारे में कुछ बातें और भी हो सकता है परीक्षा के काम आ जाएं, जान लीजिए हर्यंक डायनेस्टी के बारे में। अब हर्यंक डायनेस्टी की अगर हम बात करें तो हर्यंक डायनेस्टी में आप क्या देखेंगे कि तीन महत्वपूर्ण शासक हुए। सबसे पहला शासक मैंने क्या बताया कौन था, बिंबिसार। ठीक है, बिंबिसार था, बिंबिसार इसका पहला शासक हुआ। बिंबिसार का उत्तराधिकारी कौन हुआ था, तो अजातशत्रु। अजातशत्रु ने अपने पिता को मारकर सत्ता पाई थी और अजातशत्रु को मारा उसके ही बेटे उदायन ने सत्ता पाने के लिए। इसीलिए यहां पर इसे एक नाम दे दिया गया, इसे फादर किलर डायनेस्टी भी कहते हैं। फादर किलर डायनेस्टी, इसे फादर किलर डायनेस्टी के नाम से भी जाना जाता है, यानी इसे पितृहंता वंश के नाम से भी जाना जाता है। तो पितृहंता वंश का मतलब पिता को मारने वाला वंश, क्योंकि अजातशत्रु ने मगध की राजगद्दी पाने के लिए अपने पिता बिंबिसार को मार दिया और ऐसे उदायन ने अपने पिता अजातशत्रु को मारकर मगध की राजगद्दी प्राप्त कर ली। और फिर उदायन की एक बहुत महत्वपूर्ण उपलब्धि है, इसी ने पाटलिपुत्र शहर बसाया था।
यही पाटलिपुत्र जो आज बिहार की राजधानी पटना है। मगध का पहला शासक आप बिंबिसार ही आंसर लगाएंगे। बिंबिसार को मगध का पहला ऐतिहासिक शासक माना जाता है। और पाटलिपुत्र जो आज बिहार की राजधानी पटना है, एक ऐतिहासिक शहर है, इसे उदयन ने बसाया था। और आगे चलकर आप देखेंगे यही मगध की कैपिटल बन गई थी, यानी यही मगध की राजधानी बनी थी। तो मगध साम्राज्य की राजधानी में पाटलिपुत्र का नाम आता है, जो आज बिहार की राजधानी पटना है। ठीक है, आगे बढ़ा जाए। चलिए अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? हम्म, राजगीर को बिल्कुल बिंबिसार ने बसाया था, उसी को राजगृह कहते थे। अभी आगे बात करेंगे। यहां इस प्रश्न का उत्तर दीजिए बच्चों, सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? हम्म, देखिए आपको पीडीएफ भी abhinay maths एप्लीकेशन पर ही मिलेगा। आप abhinay maths एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, उसी पर आपको यहां पर इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा विद एनोटेशन, जो मैं लिखकर आपको इसमें समझा रहा हूं, पढ़ा रहा हूं, एनोटेशन के साथ आपको पूरा ये पीडीएफ मिल जाएगा, लेकिन वो मिलेगा abhinay maths एप्लीकेशन पर। तो सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे ये आपको बता दूं। तो यहां पर ध्यान दीजिएगा कि सिंधु घाटी सभ्यता से हमें कुछ ऐसे प्रमाण मिले हैं जो इनके पूजा पद्धति के बारे में बताते हैं। जैसे मोहनजोदड़ो से, मोहनजोदड़ो से एक मुहर पर, एक मुहर पर एक योगी का, एक योगी का चित्र मिला है, योगी का चित्र मिला है। ठीक है, यानी योगी समझ रहे जो ध्यान की मुद्रा में बैठा हुआ है, उसका एक चित्र बना हुआ है एक मुहर पर, एक सील पर। तो मोहनजोदाड़ो से एक सील मिली है जिस पर आप देखेंगे कि योगी का फिगर बना हुआ, वो पद्मासन की मुद्रा में बैठा है, वो पद्मासन की मुद्रा में बैठा हुआ। पद्मासन आप जानते ही होंगे कि पद्मासन कैसे किया जाता है, आपने योग किया होगा। तो दोनों पैरों को एक दूसरे के ऊपर रखकर जब हम हाथ को सीधा रखकर बैठते हैं तो इसी को पद्मासन की मुद्रा कहते हैं। ये योगी पद्मासन की मुद्रा में बैठा हुआ है। इसके सिर पर आप देखेंगे सींग है, तीन यहां पर सींग निकली हुई है और इसके चारों ओर पशु खड़े हैं, बाएं और दाईं ओर कुछ पशु खड़े हैं, जैसे बाघ और हाथी, गैंडा और हिरन या बैल, इस तरह के पशु खड़े हैं। और इसी से यहां पर सर जॉन मार्शल ने कॉन्सेप्ट दिया, वो कहते हैं भगवान शिव का पुराना रूप है। तो सर जॉन मार्शल ने इसी को प्रोटो शिव कहा है। प्रोटो शिव का मतलब होता है कि भगवान शिव का यह शायद कोई प्राचीन रूप था। तो इस तरीके से इसे सर जॉन मार्शल ने प्रोटो शिव का रूप माना या इसे आद्य शिव का रूप माना और इसी आधार पर मानते हैं कि ये लोग पशुपति शिव की पूजा करते थे। तो इस चीज को अगर आप जानते थे बच्चों तो बड़े आराम से इस प्रश्न का उत्तर आप दे देते कि इसका आंसर सर बी होगा, पशुपति शिव यानी बी ऑप्शन। अब इसमें कई महत्वपूर्ण बातें सामने आती हैं, यानी हड़प्पा वासियों को शायद योग के बारे में पता था, हड़प्पा वासी भगवान शिव की पूजा करते थे, क्योंकि बहुत सारे स्थानों से शिवलिंग भी मिले हैं, तो शिवलिंग का मिलना भी इस बात का प्रतीक है कि ये लोग भगवान शिव के उपासक थे। सर आप पेड बैच में हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, बिल्कुल बिल्कुल पेड बैच में मैं आपको ये सारे विषय पढ़ाऊंगा और इसी अंदाज में पढ़ाऊंगा जहां पर आप कुछ अंतर महसूस करेंगे, क्योंकि जीएस में आपको कंटेंट की क्वालिटी दिखेगी और जीएस में आपको बहुत ही क्वांटिटेटिव मैटर में क्वालिटी के साथ मैटर मिलेगा या कंटेंट मिलेगा। तो मेरा पूरा प्रयास है बच्चों की जीएस पढ़ने की आपकी काबिलियत बढ़ जाए, किताबों को पढ़ने की आपकी क्षमता अच्छी हो जाए। अगर आप मेहनती हैं, आप मेरे साथ एफर्ट लगाते हैं तो जीएस आपका सबसे पसंदीदा विषय बन जाएगा, ये वादा है। चलिए आगे बढ़ता हूं। तो आपने इस प्रश्न का उत्तर लगाया बी ऑप्शन। अगले प्रश्न पर आ जाते हैं। पुरालेख शास्त्र किसका अध्ययन है? कितने मंथ में पूरा होगा जीएस का बैच? देखिए बच्चों, जब आप किसी भी परीक्षा की तैयारी करते हैं, तैयारी का मतलब ही होता है समय के साथ एक पूरी प्रक्रिया होती है। यह आपके हाथ में है कि आप कितने मंथ चाहते हैं, लेकिन आप अगर मेरी कार्य योजना की बात करेंगे तो मैं आठ महीने तक जीएस पढ़ाता हूं। अगर आप आठ महीने तक मेरे साथ धैर्यपूर्वक मेहनत करते हैं तो आपको परीक्षा का परिणाम मिलेगा। तो ये डिपेंड करता है कि आप कैसा कंटेंट चाहते हैं, आप में कितनी क्षमताएं हैं, आप कितना धैर्य रख सकते हैं, उस पर सारी चीजें निर्भर करें। हालांकि मेंस के बच्चों के लिए अलग कार्य योजना रहेगी, लेकिन फाउंडेशन का मतलब टीयर वन और टीयर टू के लिए कॉम्प्रिहेंसिव बैच होगा। आगे बढ़ते हैं। तो पूछा गया है पुरालेख शास्त्र। देखिए ध्यान दीजिएगा बच्चों, आपसे इससे संबंधित कुछ चीजें पूछी जा सकती हैं, जैसे इतिहास अध्ययन के मुख्यतः दो स्रोत हैं। इतिहास अध्ययन के स्रोत जब आप पढ़ते हैं, एक टॉपिक आप पढ़ेंगे इतिहास अध्ययन के स्रोत, यानी sources, sources to know, to know our past, to know our past, हम अपने पास्ट को जान सकें इसके लिए हम कुछ सोर्सेज का इस्तेमाल करते हैं। तो इसमें आप क्या पाएंगे कि दो तरह के मुख्यतः स्रोत होते हैं, एक को हम कहते हैं पुरातत्व, पुरातत्व और एक को हम कहते हैं साहित्य, यानी लिखित विवरण। तो एक है आर्कियोलॉजी, आर्कियोलॉजी और एक है लिटरेचर या रिटन अकाउंट्स, लिटरेचर या रिटन अकाउंट्स। अब जब हम पुरातत्व की बात करते हैं यानी आर्कियोलॉजी की बात करें, अगर पुरातत्व की बात की जाए, आर्कियोलॉजी की अगर बात की जाए, तो आप क्या देखेंगे कि इसके अंतर्गत अभिलेख शामिल हैं, अभिलेख भी शामिल हैं यानी इंस्क्रिप्शंस, इंस्क्रिप्शंस। फिर इसी तरीके से इसके अंतर्गत सिक्के शामिल हैं यानी इसमें क्वाइंस इंक्लूड है। इसी तरीके से इसमें स्मारक शामिल हैं यानी जो मोन्यूमेंट्स हैं ये भी हमें कहीं ना कहीं इतिहास बताते हैं। इसी तरीके से अगर देखा जाए तो प्राचीन चित्रकलाएं भी इसमें शामिल हैं, प्राचीन चित्रकलाएं यानी एंशिएंट पेंटिंग्स भी इसमें शामिल हैं, एंशिएंट पेंटिंग्स भी इसमें शामिल हैं। ठीक है, तो कई तरह के स्रोत इसमें शामिल होते हैं। लेकिन जब हम अभिलेखों की बात करते हैं तो इसमें दो टर्म्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। कौन-कौन से? एक तो एपिग्राफी आपसे पूछा जा सकता है, एपिग्राफी किसे कहा जाता है, और एक यहां पर टर्म है पैलियोग्राफी किसे कहा जाता है, पैलियोग्राफी। तो एपिग्राफी और पैलियोग्राफी ये दोनों क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। तो एपिग्राफी का जवाब यहां पर आपके सामने अभी आएगा और पैलियोग्राफी का जवाब मैं दे देता हूं कि पुरालेख जो होते हैं, पुरालेख यानी इनके ऊपर जो तिथियां होती हैं इनके बारे में पता लगाना। तो पुरालेखों का अध्ययन यानी जो इंस्क्रिप्शंस पर डेट्स हैं उन डेट्स की स्टडी करना, यह कहलाता है पैलियोग्राफी यानी लिखावट का अध्ययन, किस समय की लिखावट है इस तरह के। गुरुजी current affairs जरूर करा देना एक साल का, बिल्कुल मेरी कार्य योजना में current affairs भी शामिल है। मैं स्टैटिक जीके और current affairs पर भी आपको एक सेशन दूंगा, आप सब परेशान बिल्कुल ना हो। मैंने इसीलिए तो आपसे कहा है कि हम आपके साथ 25 दिन के मिशन में लगे, तो 25 दिन का चौथा दिन है और आप सोचिए 20 दिन के बाद आपको कितना कॉन्फिडेंस होगा कि हमने पूरे जीएस पर कितने टॉपिक टच कर लिए। यही इरादा है और इसीलिए यहां पर केवल फॉर्मेलिटी करने नहीं आया कि हर प्रश्न का उत्तर बता के आगे बढ़ जाए। तो तिथियों का अध्ययन, डेट्स की स्टडी, पैलियोग्राफी हो गई। ये हिंदी में भी बच्चों शायद पैलियोग्राफी करके ही लिखा रहेगा। और यहां पर जो आपसे प्रश्न पूछा गया पुरालेख शास्त्र किसे कहते हैं, तो अब आप समझ गए होंगे, यानी इसका उत्तर आपको क्या लगाना है, एपिग्राफी का मतलब हो गया शिलालेखों का अध्ययन। तो एपिग्राफी का मतलब होता है शिलालेखों का अध्ययन करना यानी इसकी स्टडी करना। ठीक, जो सिक्के लिखे क्वाइंस के बारे में बात करें तो इसे न्यूमिस्मैटिक्स कहा जाता है।
न्यूमिस्मैटिक्स इसे कहते हैं, ध्यान रखिएगा। न्यूमिस्मैटिक्स का मतलब होता है मुद्रा शास्त्र, तो मुद्रा शास्त्र कहलाता है सिक्कों का अध्ययन। ठीक, तो न्यूमिस्मैटिक्स हो गया मुद्रा शास्त्र, सिक्कों का अध्ययन, और शिलालेखों का अध्ययन हो गया एपिग्राफी, यानी कि इसे हम कह सकते हैं अभिलेख शास्त्र। और जो बाकी पुरालेख की तिथियों का अध्ययन किया जाता है, डेट्स की, उसे कहते हैं यहां पर पैलियोग्राफी। तो एपिग्राफी और पैलियोग्राफी का फर्क भी याद रखना है, न्यूमिस्मैटिक्स भी याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, ऐतिहासिक लेखों का संरक्षण विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत आता है? हाँ गुरुजी, प्रीवियस क्लास का वीडियो क्यों नहीं अपलोड होता है? देखिए आप गलत कह रहे हैं, प्रीवियस क्लास भी abhinay maths एप्लीकेशन पर आप जाइए, आपको प्लेलिस्ट में सारी क्लास दिख जाएगी। abhinay maths एप्लीकेशन पर मेरा पूरी क्लास का पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा। तो आप ये एलिगेशन मुझ पर लगा रहे हैं, भाई मैं इसे एक्सेप्ट नहीं कर सकता क्योंकि आप गलत कह रहे हैं। प्लेलिस्ट बनी हुई है और उस पर मेरे सारे वीडियोस आपको दिख रहे हैं। तो मैंने पहला दिन जो कराया, दूसरा दिन, तीसरा दिन, वो सारे वीडियोस आपको एप्लीकेशन पर वहां पर लाइव सेशन में दिखाई देगा। हाँ, एक बात और बता दूं <clears throat> कि current affairs का सेशन एक दिन नहीं चलेगा, कई दिन चलेगा। मैंने पूरा प्लानिंग कर रखा है बच्चों, आप परेशान ना हो। current affairs पर संभवतः तीन दिन का सेशन होगा, तो मैं अपने अकॉर्डिंग आपके लिए कुछ अच्छा ही करने की कोशिश कर रहा हूं। भरोसा रखिए, बस आप मेरा साथ ये दीजिए कि आप मेहनत करिए। जो चीजें बताई जा रही अगर एग्जाम में आया तो गलत मत करिएगा। आगे बढ़ते हैं। देखिए बच्चों, आप यहां पर थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाइए। पूछा गया ऐतिहासिक लेखों का संरक्षण विज्ञान और कुछ ऑप्शंस लिखें। तो आप सबने एक यहां पर नाम सुना होगा म्यूजियम का। म्यूजियम, म्यूजियम क्या होता है? जिसे हम कहते हैं संग्रहालय, संग्रहालय कहते हैं। ठीक है, तो संग्रहालय का मतलब जहां पर पुरानी चीजों का कलेक्शन रखा जाता, पुरानी चीजों का वहां पर जमावट करके उनका संरक्षण किया जाता है, जमा की जाती हैं पुरानी चीजें। तो ऐसे स्थान को हम संग्रहालय या म्यूजियम कहते हैं।
अब जब प्रश्न है ऐतिहासिक लेखों का संरक्षण, तो ये ऐतिहासिक लेख बेसिकली है क्या? यानी जब आप यहां पर हिस्टोरिकल आर्टिकल्स की बात कर रहे हैं, हिस्टोरिकल आर्टिकल्स मतलब कुछ भी हो सकता है, जैसे कोई पुराना सिक्का मिल गया यानी ओल्ड कॉइन्स मिल गया, कोई स्कल्पचर मिल गया, कोई मूर्ति मिल गई, तो इन सारी चीजों को जहां पर संरक्षण के लिए रखते हैं वो म्यूजियम कहलाता है, क्योंकि ये साइंस का एक टर्म है म्यूजियोलॉजी, जिससे बना है म्यूजियम। तो अगर इतनी बात आप रिलेट कर पाते तो आंसर निकाल लेते, यानी ऑप्शन सी हो जाएगा। बच्चों, कभी-कभी कुछ प्रश्नों का उत्तर अपने कॉमन सेंस से हमें ड्रॉ करना पड़ता है, जरूरी नहीं हर पढ़ी चीज ही परीक्षा में आए। परीक्षा में आए हुए प्रश्नों को हम जब विकल्प के आधार पर सही करने की कोशिश करते हैं तो विकल्प भी कई बार हमारी मदद करता है। मान लीजिए हमें कुछ नहीं पता, केवल इतना कॉन्सेप्ट पता होता तो इसको रिलेट करके हम आंसर विड्रॉ कर सकते थे। ठीक है, आगे बढ़ा जाए, अगले प्रश्न की तरफ आते हैं। पूरा सिलेबस फर्स्ट दिसंबर तक फिनिश होगा। अरे भाई, कौन कहता है पूरा सिलेबस फर्स्ट दिसंबर तक होगा? आठ महीने की चीज आप पच्चीस दिन में करना चाहते हैं तो ये मेरे बस में तो नहीं है, लेकिन मैं हाँ पूरे सिलेबस के महत्वपूर्ण विषयों पर प्रश्नों को हल कराने की कोशिश कराऊंगा। कौन कह रहा है आपसे कि आप पूरा सिलेबस पढ़ पाएंगे? तो आप एग्जाम टाइम पर पूरे सिलेबस को पढ़ने बैठे हैं, ये आपकी पूरी रणनीति गलत हो गई। तो समय को देखिए, समय के अनुसार तैयारी करिए, एक योजना बनाइए। हम्म, करण जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मैं बिल्कुल जानता था कि आप सब सीपीओ में बहुत अच्छा करेंगे और मुझे अनुभव है, उसी आधार पर तो आपको ये सारी चीजें करा रहा हूं। अभी तो केवल चौथा दिन है, अगर सीपीओ के लिए भी मुझे पच्चीस दिन मिलते तो मैं सीपीओ में भी जीएस एज it is फंसा देता। चलिए खैर कोई बात नहीं है। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल मिक्स क्वेश्चन भी करवाएंगे, ठीक है, बिल्कुल सीएपीएफ में भी आपको फायदा मिलेगा। प्रारंभिक भारतीय इतिहास के संदर्भ में एनबीपीडब्ल्यू शब्द का तात्पर्य क्या होगा? बच्चों आप सब उत्तर नहीं देते हैं और बाकी मैसेज सब आते रहते हैं, मुझे आंसर चाहिए, बाकी सारी बातें या कमेंट्स वो सब छोड़ दीजिए, आप यहां पर आंसर दीजिए। देखिए जो यहां पर प्रश्न आपके सामने है, अगर इसका फुल फॉर्म आप जानते होते तो आंसर दे देते। जैसे इसमें एन टर्म का फुल फॉर्म है नॉर्दर्न, इसका फुल फॉर्म है नॉर्दर्न यानी उत्तरी। इसी तरीके से जो बी टर्म इसमें यूज किया गया है इसका फुल फॉर्म है ब्लैक यानी काला, और जो पी टर्म यूज किया गया है इसका फुल फॉर्म है पॉटरी।
सॉरी पेंटेड, इसका फुल फॉर्म है पेंटेड, पेंटेड यानी चित्रित, चित्रित। और जो डब्ल्यू टर्म इसमें यूज किया गया है इसका फुल फॉर्म है वेयर, और वेयर का मतलब होता है मृदभांड, और मृदभांड का मतलब होता है मिट्टी का बर्तन, मिट्टी का बर्तन। तो ध्यान दीजिएगा बच्चों, प्राचीन समय में, पाषाण युग में, प्राग ऐतिहासिक काल में मिट्टी के बर्तनों में भोजन पकाए जाते थे। मिट्टी के बर्तन, घड़े जैसी चीजें आप जो देखते हैं उसमें यहां पर भोजन पकाया जाता था, कुकिंग की जाती थी, और इसीलिए उसका जो बेस होता था, निचला हिस्सा, वो काला हो जाता था। उसे कभी-कभी यहां काले रंग से चित्रित कर देते थे, पेंट कर देते थे। तो इस तरह के पेंटेड वेयर को, इस तरह के ही चित्रित मृदभांडों को ही कहा गया नॉर्दर्न ब्लैक पेंटेड वेयर। और इससे रिलेट करके अगर देखा जाए तो आप आंसर निकाल लेंगे कि यहां पर आंसर क्या लगाना चाहिए था। ये सब पॉटरी टाइप थे, यानी ऑप्शन बी इसमें सही हो जाएगा। तो बच्चों ऑप्शन बी उत्तर लगाना है। क्लियर हो गया? आगे बढ़ा जाए। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। इसका उत्तर दीजिए बच्चों। हम्म, फटाफट उत्तर दीजिए बच्चों। देखिए इसका उत्तर कैसे निकालेंगे, जरा इस पर दिमाग लगाते हैं। तो पश्चिमी घाट का एक दूसरा नाम है सह्याद्रि पर्वत, इसे सह्याद्रि पर्वत कहते हैं, सह्याद्रि माउंटेन कहते हैं, इसे सह्याद्रि माउंटेन कहा जाता है। और ये माउंटेन अगर देखा जाए तो आप पाएंगे ये सूरत से लेकर के कन्याकुमारी तक विस्तृत है, सूरत से कन्याकुमारी तक फैला हुआ है। फिर इसके बाद जो अरावली रेंज है, ये अगर देखा जाए तो पालनपुर से लेकर, पालनपुर से लेकर, पालनपुर ये गुजरात में है, गुजरात में है, यहां से लेकर दिल्ली के किनारे तक ये फैला हुआ है। लेकिन मुख्य विस्तार इसका अगर देखें तो राजस्थान में पड़ता है, ये राजस्थान में। तो गुजरात के किनारे पालनपुर से शुरू होता है और दिल्ली के किनारे तक ये जाता है, दिल्ली रिज जिसे कहा जाता है। तो ये पालनपुर से दिल्ली रिज तक फैला हुआ है, राजस्थान तक। और जो विंध्य पर्वतमाला है, विंध्य रेंज है, ये मुख्यतः मध्य प्रदेश के राज्य क्षेत्र में, यानी एमपी में ये एक्सटेंडेड है। और जो पूर्वी घाट है अगर ये देखा जाए तो ये भारत के पूर्वी तट के सहारे यानी उड़ीसा से लेकर के शुरू होता है और लगभग तमिलनाडु तक ये फैला हुआ है। उड़ीसा से तमिलनाडु तक ईस्टर्न घाट यहां पर ये एक्सटेंडेड है। अब इतनी बात तो हम जान गए, अब आते हैं जरा इसकी बात करते हैं। तो यहां अगर आप नोटिस करें, प्रश्न में लिखा है भीमबेटका। भीमबेटका वो पुरास्थल है, ये प्राग ऐतिहासिक पुरास्थल है जहां से चित्रकारी के प्रमाण मिले, यानी यहां से गुफाओं में चित्र मिले हैं, चित्रकारी या पेंटिंग। तो अगर आपसे ऐसा कोई प्रश्न पूछा भी जाता है कि भारत की प्राग ऐतिहासिक चित्रकारी किस गुफाओं से मिली है, किस केव से मिली है, तो भीमबेटका में। यानी ये जो रॉक शेल्टर लिखा है इसका मतलब है गुफाओं में रहने वाले लोग, ये केव की बात कर रहा है। तो गुफाओं में लोग रहते थे, पाषाणकालीन लोग रहते थे, उन्होंने ही चित्रकारी की है, पेंटिंग की है, और ये भीमबेटका की गुफाओं में मिला है। और ये मध्य प्रदेश में भोपाल से लगभग 40 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, भोपाल के पास स्थित है। तो आप यहीं से आंसर निकाल सकते अगर इतनी बात जानते हैं कि भीमबेटका भोपाल के पास है और विंध्यन रेंज मध्य प्रदेश में है, तो इसका मतलब आंसर आपके सामने है। आप आंसर लगाएंगे बच्चों ऑप्शन सी विंध्यन रेंज। जिसने भी इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन सी चुना है उसे पूरे अंक मिलेंगे। ठीक है, तो ये सारे यहां पर तथ्य आपको मालूम होने चाहिए। तो इससे फायदा ये होता है कि कई बार अगर हमें एग्जैक्ट आंसर भी नहीं मालूम है तो हम इसके आधार पर कैलकुलेशन करके आंसर निकाल सकते हैं। सर जीएस फाउंडेशन बैच में रोज, हाँ भाई क्या लिखा था पूरा नहीं पढ़ पाया मैं, आगे बढ़ते हैं। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के पहले महानिदेशक कौन थे? रोज क्लास होगी alternate day? Alternate day class होगी। हम्म चलिए, तो who was the first director general of Archaeological Survey of India? भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के पहले महानिदेशक कौन थे? देखिए, आप सबने शायद ये टॉपिक पढ़ा होगा या इसके बारे में आप जानते होंगे कि जो पुरातात्विक धरोहर है, पुरातात्विक धरोहर यानी आर्कियोलॉजिकल आर्कियोलॉजिकल हेरिटेज, हेरिटेज। तो जो हमारे आर्कियोलॉजिकल हेरिटेज है इसको प्रोटेक्ट करना, इसको प्रिजर्व करना, इसकी जिम्मेदारी निभाने वाला एक प्रीमियर इंस्टीट्यूशन है, एक यहां प्रमुख संगठन है, उसी को कहते हैं भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग, इसको भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग कहा जाता है। यानी इसे कहते हैं archaeological surveyor department of India. ASI का नाम आपने सुना होगा। तो यहां पर एएसआई यानी archaeological surveyor department of India, इसके बारे में प्रश्न पूछा गया है कि इसकी स्थापना किसके समय हुई या किसके द्वारा हुई। तो इसकी स्थापना या एस्टैब्लिशमेंट फाउंडेशन रखा गया 1861 में, 1861 में ये स्थापित किया गया था ब्रिटिश रूलिंग पीरियड में, यानी फाउंडेड, फाउंडेड इन 1861। दूसरा, इसके साथ साथ ये ध्यान रखिएगा कि एएसआई डिपार्टमेंट के फाउंडेशन में प्रमुख भूमिका निभाई थी अलेक्जेंडर कनिंघम ने। तो अलेक्जेंडर कनिंघम के प्रयास से एएसआई डिपार्टमेंट की फाउंडेशन रखी गई और फिर आगे चलकर 1904 में जब लॉर्ड कर्जन बने वायसराय, लॉर्ड कर्जन, तो उनके समय में इसे रीऑर्गेनाइज्ड किया गया, यानी इसे पुनर्गठित किया गया और इसे एक अलग विभाग के रूप में स्थापित कर दिया गया। तो लॉर्ड कर्जन के समय इसका पुनर्गठन हुआ, रीऑर्गेनाइज्ड हुआ और इसका एस्टैब्लिशमेंट 1861 में लॉर्ड कैनिंग के समय हुआ। तो किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में इसकी नींव रखी गई थी? लॉर्ड कैनिंग। और किस गवर्नर जनरल के समय इसे पुनर्गठित किया गया था, रीऑर्गेनाइज? तो लॉर्ड कर्जन। दोनों प्रश्न हो गए। फिर इसके बाद अलेक्जेंडर कनिंघम इसके संस्थापक थे और बाद में आगे चलकर लॉर्ड कर्जन के समय आप आगे देखेंगे उसी के बाद इसका रीऑर्गेनाइजेशन जब हुआ तो सर जॉन मार्शल इसके महानिदेशक बने थे। अब बात करते हैं कि वर्तमान में जो ये डिपार्टमेंट है, एट प्रेजेंट जो ये डिपार्टमेंट है, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के किस मिनिस्ट्री के अंडर काम करता है? तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर। ये वर्तमान में मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर काम करता है, यानी ये संस्कृति मंत्रालय के अधीन काम करता है। तो भारत सरकार का एक मंत्रालय है संस्कृति मंत्रालय, ये संस्कृत मंत्रालय के अधीन काम करता है और इसकी प्रमुख भूमिका क्या है? यह भारत के पुरातात्विक धरोहरों की रक्षा करता है, पुरातात्विक संरक्षण करता है और इसी का नाम है archaeological surveyor department of India. अब प्रश्न क्या था बच्चों कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के प्रथम महानिदेशक कौन थे? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अलेक्जेंडर कनिंघम, जिन्होंने 1861 में इसकी फाउंडेशन रखी थी। क्लियर हो गया? आगे बढ़ा जाए, अगले प्रश्न की तरफ मूव करते हैं बच्चों। ये प्रश्न अब देखिए। हम्म हाँ, तो सीजीएल 2022 के टारगेट के लिए अलग कार्य योजना है और फाउंडेशन बैच के लिए अलग कार्य योजना है। सब कुछ विस्तार से बताऊंगा आपको, चिंता मत करिए। Sir please playlist for each subject, बिल्कुल मोमिन जी। हम्म तो यहां पर चंपा का प्राचीन शहर, देखिए एक चीज आप लोग पढ़ने वाले हैं बच्चों, एक चैप्टर आएगा आपका ईसा पूर्व छठी शताब्दी का भारत, ईसा पूर्व छठी शताब्दी का भारत, छठी शताब्दी का Bharat, India in sixth century BC, sixth century BC, यानी छठी शताब्दी ईसा पूर्व का भारत। इसमें एक टॉपिक आता है कि इस समय भारत में बड़े-बड़े राज्यों का उदय हुआ और ये जो जनपद राज्य हुआ करते थे ये कन्वर्ट हो गए बड़े राज्यों में, ये बड़े स्टेट बन गए और इन्हीं बड़े राज्यों को कहा गया महाजनपद। महाजनपद तो बेसिकली जो यहां पर टर्म आप देख रहे हैं लिखा हुआ है महाजनपद, ये क्या थे? बिग स्टेट। ठीक, तो ध्यान दीजिएगा कि जो महाजनपद की बात की जा रही है इनकी संख्या पूछी जा रही है। अब इनकी संख्या के बारे में हमें जानकारी कहां से मिलती है? तो बौद्ध साहित्य है, एक बुद्धिस्ट लिटरेचर है, मैंने शायद इसका जिक्र भी किया था। बौद्ध साहित्य या बुद्धिस्ट टेक्स्ट है, बुद्धिस्ट टेक्स्ट है, इसका नाम है अंगुत्तर निकाय। अंगुत्तर निकाय, इसका नाम है अंगुत्तर निकाय। अंगुत्तर निकाय, और इसी में महाजनपदों का विवरण मिलता है। फिर इसके बाद बाद यहां पर आपसे यह भी पूछा जा सकता है जैन साहित्य में कौन से जैन साहित्य में या जैन लिटरेचर में या जैन टेक्स्ट में इसका विवरण मिलता है। तो एक जैन टेक्स्ट भी है जिसमें इसका विवरण है, उसका नाम है भगवती सूत्र। भगवती सूत्र भगवती सूत्र, ये दो ऐसे टेक्स्ट हैं जिसमें इन महाजनपदों के बारे में विवरण आया है और इनकी संख्या इसमें 16 बताई गई। तो 16 महाजनपदों का विवरण इसमें दिया गया है। अब यहां ध्यान दीजिएगा, पूछा गया था कि ये जो महाजनपद है इसमें चंपा का जो प्राचीन शहर है वो किस महाजनपद की राजधानी थी। तो देखिए, काशी की राजधानी थी वाराणसी, ये वाराणसी का ही पुराना नाम है। मगध की राजधानी जो आरंभिक राजधानी थी वो थी राजगृह, जो आज बिहार में राजगीर है। और इसी तरीके से वज्ज, ये आठ राज्यों का संघ था और इसकी राजधानी थी वैशाली। तो वज्ज जो आठ राज्यों का संघ था, जहां लिच्छवियों का राज था, लिच्छवियों का शासन था, इनकी राजधानी वैशाली थी। तो ये तीन इस तरीके से कैंसिल हो गए। अब अंग की राजधानी यहां पर थी चंपा, ठीक है, अंग की राजधानी थी चंपा, और चंपा महात्मा बुद्ध के समय का एक प्रसिद्ध नगर था। तो यहां आंसर बच्चों आपको ए ऑप्शन लगाना था, यानी जिसने भी ए ऑप्शन लगाया वो बिल्कुल सही है। ठीक है, तो मगध की राजधानी आरंभिक राजधानी राजगृह थी बिंबिसार और अजातशत्रु के समय, और वज्ज आठ राज्यों का संघ हुआ करता था जिसमें सबसे बड़ा राज्य यहां वैशाली था। लिच्छवियों की राजधानी वैशाली थी और इस तरह से काशी वाराणसी इसकी राजधानी थी। तो इन महाजनपदों के बारे में भी आपसे प्रश्न आता है। यह प्रश्न महाजनपद के ऊपर आधारित था, जो ईसा पूर्व छठी शताब्दी के बड़े बड़े राज्य थे। इनकी कुल संख्या 16 बताई गई है। आगे बढ़ते हैं। देखिए, कंप्यूटर्स भी आप लोग ऐड करने की सलाह दे रहे हैं, इस पर मैं बात कर लूंगा। बाकी पेड कोर्स का अनाउंसमेंट हो चुका है, आप एक बार abhinaymaths ऐप पर जाकर के सारी चीजें डिटेल में देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित विद्वानों में से कौन आर्यों के तिब्बत ग्रह सिद्धांत से जुड़ा है? हम्म, चलिए उत्तर दीजिए बच्चों। आप सभी को मेरा जीएस का कंटेंट भी मिल जाएगा, चिंता मत करिए आप, पहले जो बताया जा रहा है इस पर आप काम करें। हम्म, देखिए प्रश्न है आर्यों के तिब्बत ग्रह सिद्धांत, जरा इसको समझने की कोशिश करते हैं, प्रश्न है क्या? तो आर्यों के मूल निवास स्थान को लेकर काफी विवाद है। ये टॉपिक है आर्यों का मूल निवास स्थान, आर्यों का मूल निवास स्थान।
यानी original home of Aryans, original home of Aryans. इस पर आपसे बच्चों ये प्रश्न पूछा गया है। आर्यों के मूल उत्पत्ति को लेकर, मूल निवास को लेकर स्कॉलर्स काफी डिफर करते हैं, इनमें काफी विवाद है। इसमें अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग मत रखे। जैसे यहां पर कोई कहता है कि ये मुख्यतः जर्मनी क्षेत्र में रहते थे, कोई कहता नहीं मध्य एशिया क्षेत्र में रहते थे, फिर इसी तरीके से कोई कहता नहीं ये आर्कटिक रीजन में रहते थे, आर्कटिक प्रदेश में रहते थे, कोई कहता नहीं ये तिब्बत से भारत में आए थे, कोई कहता नहीं ये भारत में ही बसे हुए थे। तो अलग-अलग तरीके से यहां पर मत दिए गए हैं कि ये लोग अलग-अलग क्षेत्रों से आए। कोई यहां पर यूरोप का क्षेत्र मानता है, कोई सेंट्रल एशिया रीजन को मानता है। तो इसमें से कुछ विद्वानों के नाम दिए गए। जैसे मैं मैक्स मुलर की बात करूं तो मैक्स मुलर साहब कहते हैं कि ये लोग सेंट्रल एशिया के निवासी थे, ये लोग सेंट्रल एशिया या मध्य एशिया में रहते थे। खासकर इन्होंने उस जगह का नाम बताया बैक्ट्रिया। तो बैक्ट्रिया नामक स्थान से ये लोग भारत में प्रवेश करते हैं, ऐसी मान्यता है मैक्स मुलर की, जो कि एक जर्मन प्रोफेसर है। तो मैक्स मुलर ने आर्यंस के होम को लेकर सेंट्रल एशिया की थ्योरी दी और मोस्ट ऑफ द स्कॉलर्स इसी थ्योरी को एक्सेप्ट भी करते हैं। दूसरी तरफ यहां पर बाल गंगाधर तिलक है, ये कहते हैं ये आर्कटिक रीजन के रहने वाले थे, यानी ये आर्कटिक प्रदेश के लोग थे, तो इनकी थ्योरी अलग हो जाती है। ये आर्कटिक प्रदेश यानी उत्तरी ध्रुवीय क्षेत्र को मानते हैं, ये लोग नॉर्थ पोलर रीजन से कहते हैं कि भारत की तरफ आए। अब स्वामी दयानंद सरस्वती की एक बुक है, शायद आप सब जानते होंगे, सत्यार्थ प्रकाश। सत्यार्थ प्रकाश, ठीक है। और स्वामी दयानंद सरस्वती का नाम तो वैसे ही आपने सुना होगा, इन्होंने एक समाज की स्थापना की थी जिसका नाम था आर्य समाज। तो 1875 में बंबई में स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी और ये आर्यों के निवास स्थान को लेकर कहते हैं कि ये मूलतः तिब्बत के रहने वाले थे। तो आंसर इसमें बच्चों आपको सी ऑप्शन लगाना था, स्वामी दयानंद सरस्वती। स्वामी दयानंद सरस्वती के बारे में आपको बता दूं, इन्होंने सत्यार्थ प्रकाश नाम से एक बुक लिखी है और इसके साथ साथ आर्य समाज नाम से इन्होंने संगठन बनाया। 1875 में बंबई में इसकी स्थापना की। तो यहां आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। तो जिन बच्चों ने ऑप्शन सी चुना है उनका उत्तर बिल्कुल सही है।
सर जी पीडीएफ में आंसर लगा दिया करो प्लीज, पीडीएफ और अच्छी हो जाएगी टाइम में स्टडी करने में या रिवीजन करने में। भाई यहां पर आपको आंसर बताता हूं, तब भी आप लोग यहां पर आंसर मांग रहे हैं, यानी आपके अटेंशन में कमी है। इतना तो कॉन्फिडेंस रखो कि क्लास में सर ने करा दिया तो अब ये क्वेश्चन दोबारा आएगा तो मैं कर लूंगा, फिर भी आंसर मांग रहे हो। चलिए कोई बात नहीं है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस नदी को वैदिक काल में परुष्णी के नाम से जाना जाता था? हम्म निम्नलिखित में से किस नदी को वैदिक काल में पुरुषनी के नाम से जाना जाता था? बच्चों इन सारी नदियों के यहां पर नाम आपको मैं कल की क्लास में बता चुका हूं। इकोनॉमिक्स का स्पेशल बैच मिलेगा। इकोनॉमिक्स का कोई स्पेशल बैच नहीं होता, क्योंकि इसका मतलब आप यहां पर इकोनॉमिक्स को लेकर के अगर सीजीएल की तैयारी में उसकी रोल को देखें तो पाएंगे बहुत सीमित है। जीएस स्पेशल बैच होता है, इकोनॉमिक्स स्पेशल बैच नहीं होता। ठीक है, आगे बढ़े, बताइए उत्तर बताइए बच्चों। हम्म वेरी गुड। देखिए अभी कल की क्लास में हम लोगों ने क्या डिस्कशन किया था, इस नदी के बारे में जिक्र हुआ था, पौरुषनी के बारे में। पुरुषनी को आप पौरुषणी भी लिख सकते हैं, पौरुषणी। और इसमें खास बात आपको यह बता दूं कि यहां पर एक बहुत ऐतिहासिक युद्ध लड़ा गया था जिसका जिक्र वेदों में है, और उस युद्ध का नाम है दाशराज्ञ युद्ध। दासराग युद्ध का मैंने जिक्र किया था, जिसका मतलब होता है दस राजाओं का युद्ध। दस राजाओं का युद्ध, इसका मैंने आपसे जिक्र भी किया था अभी कल की क्लास में, यानी battle of Dasarajya, battle of Dasarajya, Das राज्य युद्ध की बात की थी। और इसका मतलब होता है टेन किंग्स के बीच में फाइटिंग हुई, टेन किंग्स के बीच में यहां पर बैटल हुआ, और यह बैटल लड़ा गया था पौरुषनी नदी के किनारे, जो आधुनिक समय में अगर देखा जाए तो रावी के नाम से जानी जाती। तो मैंने आपको पिछली क्लास में इन सभी नदियों के नाम बताए थे। सतलज का नाम क्या बताया था? सतुद्री था, ठीक है, इसका नाम सतुद्री था, सतुद्री। इसी तरीके से चनाब का नाम आपको बताया था अस्किनी था, इसका नाम अस्किनी था। फिर इसी तरीके से ब्यास का नाम आपको बताया था विपाशा था, विपाशा।
ठीक, और फिर इसके बाद यहां पर रावी का नाम आपने देखा पौरुषनी था, तो आंसर आपको डी ऑप्शन लगाना था, यानी जिन बच्चों ने डी ऑप्शन लगाया वो बिल्कुल सही है। ठीक है, तो सभी नदियों पर हम लोग बात कर चुके हैं, सतलज, सतुद्री, चेनाब, अस्किनी, ब्यास, बिपाशा, रावी, पौरुषनी, और इसमें एक और बच रही है मेरे ख्याल से, वो कौन सी है? तो वो यहां पर है आपकी झेलम, जिसका नाम है बितस्ता। तो झेलम का नाम भी मैंने आपको बताया था बितस्ता। हाँ, ब्यास याद है, चलिए कम से कम बिपाशा बसु से आपको ब्यास तो याद है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की तरफ आते हैं। कौन सा वेद धार्मिक अनुष्ठानों से संबंध रखता है? The Veda which deals with the rituals is known as, यानी कौन सा वैदिक टेक्स्ट है जिसमें वैदिक रिचुअल्स के बारे में बताया गया है, वैदिक अनुष्ठानों के बारे में बताया गया है। ये प्रश्न भी बच्चों आप बिल्कुल सही करिएगा, क्योंकि यहां पर आपको मैंने बहुत विस्तार से कुछ चीजें कल की क्लास में बताया था, तो उम्मीद करता हूं कि आप सही कर पाएंगे। सर पीडीएफ नहीं दोगे तो रिवीजन, भाई पीडीएफ दे तो रहे हैं, abhinay maths एप्लीकेशन पर डे टू डे का पीडीएफ अपलोड कर दिया जाता है और आपको ये पीडीएफ यहां पर मिलेगा abhinay maths एप्लीकेशन पर आंसर के साथ। हालांकि जब आपने क्लास में आंसर जान लिया तो आपको आंसर की जरूरत भी नहीं रह गई। आंसर की आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आंसर की भी आपको दी जा रही है। ठीक, हाँ सर, सिंधु घाटी और हड़प्पा सभ्यता दोनों अलग हैं क्या? नहीं भाई, सिंधु घाटी में जो सभ्यता विकसित हुई उसी का नया नाम हड़प्पा सभ्यता है। तो आप थोड़ा धैर्य रखिए, फाउंडेशन बैच में बहुत विस्तार से सब पढ़ाऊंगा, तब आप अपने आप कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। सिंधु सभ्यता का ही नया नामकरण है हड़प्पा सभ्यता, दोनों एक ही हैं, एक ही सभ्यता के लिए प्रयुक्त होने वाले दो अलग-अलग नाम हैं, बाकी कोई अंतर नहीं है। ठीक, चलिए आगे बढ़े। तो कौन सा वेद धार्मिक अनुष्ठानों से संबंध रखता है? यहां पर पहले आप समझिए बच्चों कि जो धार्मिक अनुष्ठान लिखा है, जब यहां पर हम कोई धार्मिक क्रिया कर्म करते हैं, धार्मिक कर्मकांड करते हैं, तो अंत में आप आज भी घरों में अपने यज्ञ में आहुति देते हैं। तो ये यज्ञ की बात कर रहा है, यानी सैक्रिफाइसेस की बात कर रहा है। यज्ञ या सैक्रिफाइस जिसे हम कहते हैं, या इसी को हम यज्ञ भी कह सकते हैं। तो यज्ञ के कुछ नियम हैं, उन नियमों के अनुसार यज्ञ संपादित किया जाता था। तो ऐसे में यज्ञ के जो नियम दिए हुए हैं वो किस वेद में दिए गए हैं, यानी इनके रूल्स यहां किस वेद में दिए गए, ये प्रश्न पूछ रहा है। तो कल की क्लास में आपको ये टॉपिक मैं पढ़ा चुका हूं। जैसे मैंने क्या बताया, ऋग्वेद में देवताओं की प्रार्थना के मंत्र हैं, सामवेद में मंत्रों को गाने का तरीका बताया गया, अथर्ववेद में जादू टोना, तंत्र मंत्र और आयुर्वेद के बारे में, और यजुर्वेद में अगर देखा जाए तो इसके नियम मिलते हैं। तो आंसर इस प्रश्न का बच्चों आपको बी ऑप्शन लगाना था। यह प्रश्न अक्सर आता है, इसलिए चार वेद और उनके दिए गए विषय भी आपको जरूर याद होने चाहिए। आगे बढ़ा जाए, अगले प्रश्न की तरफ मूव करते हैं। चलिए इसका उत्तर दीजिए। हम्म, पुरुष सूक्त किस वेद का एक मंत्र संग्रह है? पुरुष सूक्त की बात, यह भी प्रश्न हम लोग हल कर चुके हैं। देखिए मैंने आपको क्या बताया था कि ऋग्वेद कुल दस अध्यायों में बटा है। ऋग्वेद में कुल दस मंडल मिलते हैं और इसके दसवें मंडल में अगर देखा जाए, दसवें मंडल में तो आप पाएंगे इसी में दिया गया है पुरुष सूक्त। ठीक, इसमें पुरुष सूक्त दिया गया है और इसका जिक्र मैंने किस संदर्भ में किया था कि इसी में वर्ण सिस्टम के बारे में बताया गया कि वर्णाज कैसे बने, यानी वर्ण जिनकी संख्या चार थी, कौन-कौन से, तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, इन चारों की उत्पत्ति कैसे हुई, इनका ओरिजिन कैसे हुआ, ये ऋग्वेद के दसवें मंडल में पुरुष सूक्त में बताया गया। तो इसका संबंध यहां पर किससे है? ऋग्वेद से, यानी ऑप्शन डी सही होगा। तो जिन बच्चों ने ऑप्शन डी लगाया वो बिल्कुल सही है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। उपनिषद क्या है? उपनिषद क्या है ये भी आप पढ़ चुके हैं, अभी कल की क्लास में इस पर भी मैं आपसे चर्चा कर चुका हूं। देखिए क्या बताया था बच्चों आपको कि उपनिषद बेसिकली दो शब्दों से मिलकर बना है। कौन-कौन से दो शब्द हैं? तो इसमें से एक टर्म है उप और जमा निषद। उप और निषद से मिलकर यह बना है, जिसमें से उप की लिटरल मीनिंग मैंने क्या बताया था, नियर यानी नजदीक, और निषद का यहां लिटरल मीनिंग अगर देखा जाए यानी निषद की अगर मैं यहां लिटरल मीनिंग की बात करूं तो इसका मतलब होता है सिटिंग, यानी नजदीक बैठना। तो नजदीक बैठकर, गुरु के नजदीक बैठकर जो ज्ञान अर्जित किया गया, आध्यात्मिक ज्ञान, गुरु के समीप बैठकर, गुरु के समीप बैठकर बैठकर अर्जित किया गया ज्ञान, अर्जित किया गया ज्ञान, इसी को हम कहते हैं उपनिषद। और ये ऐसे ज्ञान हैं जिसके आधार पर भारतीय दर्शन का विकास हुआ और इसी को हम हिंदू दर्शन कहते हैं। तो इसका आंसर बच्चों आपको सी ऑप्शन लगाना था। तो कल हम लोग इस टॉपिक पर डिस्कशन कर रहे थे कि भारत में जो दर्शन की परंपरा है उसे हम क्या कहते हैं, षड दर्शन। ये षड दर्शन बेसिकली है क्या अगर देखा जाए तो षड दर्शन कहा गया है किसे, six school of Indian philosophy को, यानी ये भारतीय दर्शन के छह संप्रदाय हैं। भारतीय दर्शन के छह संप्रदाय, इनको कहा गया है षड दर्शन। तो आप ये कह सकते हैं ये है six schools, schools of Indian philosophy, Indian philosophy. ठीक है, अब इनका नाम भी आपको मैं पढ़ा चुका हूं, उम्मीद करता हूं आप सबको याद होगा। जैसे एक मैंने क्या बताया था, सांख्य दर्शन, इसी तरीके से एक क्या बताया था, योग दर्शन, इसी तरीके से क्या बताया था, न्याय दर्शन, इसी तरीके से एक और बताया था आपको वैशेषिक दर्शन, फिर इसी तरीके से एक नाम और बताया था आपको पूर्व मीमांसा। ठीक है, ये सब अभी कल की क्लास में आपको मैंने पढ़ाया भी है, याद रखिएगा। और फिर इसके बाद आपको एक नाम बताया था उत्तर मीमांसा, उत्तर मीमांसा। तो ये छह दर्शन आपने अभी कल पढ़े थे और इसमें सबके प्रतिपादक के नाम आपने देखे थे, उम्मीद करता हूं अभी याद होगा। जैसे एग्जाम में आ जाए सांख्य दर्शन के कौन थे तो कपिल मुनि, योग के कौन थे तो पतंजलि, या न्याय के कौन थे तो गौतम, वैशेषिक दर्शन किसने दिया था तो कणाद मुनि ने, पूर्व मीमांसा किसका है तो जैमिनी का, और उत्तर मीमांसा दर्शन किसने दिया तो बादरायण का। तो ये सारे नाम बच्चों आपको याद रखने हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ मूव किया जाए। कैवल्य, हम्म बताइए कैवल्य कौन से धर्म से संबंधित है? बौद्ध से, जैन से, हिंदू धर्म से, सिख धर्म से? क्या उत्तर होगा? हम्म इस प्रश्न का उत्तर दें बच्चों फटाफट आप सब कि कैवल्य का संबंध किस धर्म से है। देखिए तो यहां पर आप अगर ये पॉइंट तैयार कर चुके होंगे, आप पढ़ चुके होंगे, जैसे महावीर स्वामी, महावीर स्वामी के बचपन का नाम, के बचपन का नाम, childhood name of Mahavir Swami क्या था? तो इनका नाम था वर्धमान, इनका नाम था वर्धमान।
वर्धमान इनका नाम था। दूसरा, इनके कुछ अन्य नाम या अदर नेम भी मिलते हैं। अब इनके अन्य नाम कौन से थे तो जरा उसे देखा जाए। तो जैसे अन्य नाम में एक नाम मिलता है निगंठनाथ पुत्र, निगंठ नाथ पुत्र, ये भी इनका एक नाम मिलता है, महावीर स्वामी का नाम है। ऐसे महावीर स्वामी को ही यहां ध्यान रखिएगा जिन भी कहा गया है, इनको केवलिन भी कहा गया है, और हर एक चीज का अपना एक विशेष अर्थ है। तो जिन का मतलब मैंने क्या बताया था, विजेता। इन्होंने अपने इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर ली, इंद्रियों को अपने वश में कर लिया, सेंसेस को अपने कंट्रोल में कर लिया, इसलिए विजेता कहलाए। तो जिन कहा गया। केवलिन क्यों कहलाए? तो इसके पीछे कारण यह है कि जैन धर्म में, जैन धर्म में सर्वोच्च ज्ञान को, सर्वोच्च ज्ञान को कैवल्य कहा गया है, कैवल्य कहा गया है, कैवल्य कहा गया है। और चूंकि महावीर स्वामी ने यह सर्वोच्च ज्ञान हासिल किया था, इसीलिए उनका नाम पड़ गया केवलिन। तो केवलिन किसे कहा गया? महावीर स्वामी को, क्योंकि उन्होंने ये अल्टीमेट नॉलेज अटेन किया था। तो in Jainism, in Jainism enlightened knowledge is known as Kaivalya, Kaivalya. और चूंकि महावीर स्वामी ने इसे अटेन किया, इसीलिए वो केवलिन कहलाए। तो अगर इतनी बात आप जानते थे तो इसके आधार पर आप आंसर लगा देते कि कैवल्य का संबंध जैन धर्म से है, यानी ऑप्शन बी इसमें करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, याद रहेगा। अब ये इसी से रिलेट करके ये चीजें भी एग्जाम में आ सकती हैं। तो केवल इस प्रश्न का उत्तर नहीं गौर करना है, ये तो मैं जानता हूं कि सेम प्रश्न आए तो आप सही कर लेंगे, ये बातें भी आपके लिए अहम है। क्या पता हम लोग यहां पर पढ़ रहे हैं कि महावीर स्वामी के बचपन का नाम क्या था, यही प्रश्न आपके पेपर में आ जाए। तो हर एक प्रश्न पर मैं आपको पांच छह एक्स्ट्रा बातें जो बताता हूं वो भी तैयारी का हिस्सा है, आप उसे भी रिलेट करके बच्चों रखेंगे, क्योंकि परीक्षा में आपको ये मदद करने वाले हैं। मेरा इरादा यही है कि सभी टॉपिक को टच करते हुए चर्चा कर ली जाए और जो महत्वपूर्ण बातें हैं वो तैयार हो जाएं। ठीक, आगे बढ़ते हैं।
हम्म अगला प्रश्न, भगवान महावीर को, सर आपका बताया बहुत सा क्वेश्चन आया है पॉलिटी में, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो भगवान महावीर को मोक्ष निम्न में से किस स्थान पर प्राप्त हुआ था? Where did Lord Mahavira attain salvation? ठीक, तो मोक्ष, एक बात यहां पर और स्पष्ट कर दूं बच्चों कि जो जैन धर्म में मोक्ष शब्द है इसके लिए इसमें टर्म यूज किया गया है निर्वाण, इसी को निर्वाण कहा गया है, निर्वाण। ठीक है, तो निर्वाण कहिए चाहे मोक्ष कहिए, यही है साल्वेशन। साल्वेशन आप जानते ही हैं, लिबरेशन को कहा जाता है, मुक्ति मिल जाए। जन्म और मृत्यु के चक्र से, जन्म मरण के चक्र से जो व्यक्ति मुक्त हो जाए वो मोक्ष प्राप्त कर लेता है। हाँ <coughs> सर, पहले सिंधु घाटी सभ्यता या महात्मा बुद्ध, भाई इतनी बेसिक चीजें नहीं जानोगे तो कैसे काम चलेगा। महात्मा बुद्ध तो ईसा पूर्व छठी शताब्दी में आए, उनका जन्म आप जानती हैं पांच बीसी में हुआ, जबकि सिंधु घाटी सभ्यता तो वो लगभग सैंतालीस सौ पूर्व की है, यानी आज के लगभग 5000 साल पुरानी है। तो दोनों में तो बहुत अंतर है, महात्मा बुद्ध तो बहुत बाद में आए। ठीक, तो निर्वाण की प्राप्ति या मोक्ष की प्राप्ति एक ही बात है। तो इस संदर्भ में आप ध्यान दीजिएगा कि भगवान महावीर का अगर पूछते हैं जन्म स्थान कहां था, जन्म स्थान तो यानी बर्थ प्लेस क्या था, तो उस जगह का नाम है कुंडग्राम। कुंडग्राम कहां पर पड़ता है? बिहार के वैशाली में। तो बिहार के वैशाली में, वैशाली में एक जगह थी कुंडग्राम, यहां पर इनका जन्म हुआ था। और अगर पूछते हैं यहां पर मोक्ष कहां प्राप्त हुआ, तो आंसर क्या होगा? पावापुरी में। तो आंसर आपको बच्चों यहां पर लगाना है पावापुरी में, यानी ऑप्शन ए। और इस तरह से भी प्रश्न आपके पेपर में आते हैं। ठीक, आगे बढ़ा जाए। देखिए, पहले जैन या बौद्ध की बात करें तो जैन धर्म के संस्थापक ऋषभदेव या आदिनाथ, उनको महात्मा बुद्ध से बहुत पहले का माना गया, लेकिन उनकी ऐतिहासिकता वो बहुत डाउटफुल है, संदिग्ध है। ये नहीं पता है कि ऋषभदेव या आदिनाथ कोई शख्सियत थे भी। तो जैन धर्म को वैसे बौद्ध धर्म से प्राचीन माना जाता है, तो इसीलिए आप सब वेट करें, जब विस्तार से पढ़ेंगे तो इस पर बातें करेंगे। आगे बढ़ते हैं, यहां पर आपसे अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि जैनियों द्वारा अपने पवित्र ग्रंथों के लिए सामूहिक रूप से किस शब्द का प्रयोग किया जाता है, इसका उत्तर बताइए। हम्म रिपीट क्वेश्चन देखिए, पीछे जो क्वेश्चन था वो था कि महावीर स्वामी को लिबरेशन, साल्वेशन या निर्वाण कहां प्राप्त हुआ था, उस जगह का नाम था पावापुरी। तो पावापुरी के बारे में कुछ और भी बात आपको पहले बता चुका हूं। हम्म, चलिए इसका उत्तर दीजिए, उत्तर दीजिए बच्चों। जैनियों द्वारा अपने पवित्र ग्रंथों के लिए सामूहिक रूप से किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? A collective term used by the Jains for their sacred books is, क्या आंसर हो जाएगा? हम्म, तो यहां पर है जैनियों द्वारा अपने पवित्र ग्रंथों के लिए, जो इन्होंने पवित्र ग्रंथ लिखे, सामूहिक रूप से किस शब्द का प्रयोग किया गया, तो इसे अंग कहा गया है, यानी इसे यहां पर ये अंगाज कहते हैं। अब इनकी कुल संख्या, यानी आंसर तो आपको पता ही चल गया, आंसर हो जाएगा बच्चों यहां पर बी ऑप्शन। लेकिन इसके साथ साथ ध्यान रखिएगा जो ये अंग है इनकी कुल संख्या है बारह, और इनके संकलन की अगर बात की जाए कि ये संकलित कहां किए गए थे, यानी इन्हें कंपोज्ड कहां किया गया था, तो उस जगह के नाम है वल्लभी। ये वल्लभी कहां है? गुजरात में। तो गुजरात में एक जगह है वल्लभी, जहां पर जैन धर्म का दूसरा सम्मेलन हुआ था। तो जैन ग्रंथों का संकलन वल्लभी नामक स्थान पर हुआ था। तो ये लिख सकते हैं कि जैन धर्म, जैन धर्म के प्राचीन साहित्य या प्राचीन ग्रंथों का संकलन, प्राचीन ग्रंथों का संकलन गुजरात के वल्लभी में हुआ था, गुजरात के वल्लभी में हुआ था, वल्लभी में हुआ था, जहां, जहां 513 या 526 ईस्वी में दूसरा जैन सम्मेलन आयोजित हुआ था, दूसरा जैन सम्मेलन आयोजित हुआ था, आयोजित हुआ था। ठीक है, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, एग्जाम में इससे रिलेटेड कुछ आ सकता है। दूसरा मैंने क्या बताया कि समय था 513 या 526 एडी, प्लेस क्या था? वल्लभी।
वल्लभी कहां पड़ता है? गुजरात में। ये गुजरात में पड़ता है। और ये किस लिए इंपॉर्टेंस रखता है? क्योंकि यहां पर सेकेंड रिलीजियस काउंसिल हुई थी। सेकेंड रिलीजियस काउंसिल हुई थी किसकी? जैनों की। तो यहीं पर सेकेंड रिलीजियस काउंसिल ऑर्गेनाइज की गई थी जैनों की। यहीं पर इनके लिटरेचर को कंपाइल्ड किया गया था जिसे अंग कहते हैं, और उन अंग की कुल संख्या 12 है। तो ये सारे तथ्य महत्वपूर्ण हो गए। तो प्रश्न का उत्तर आपको बी ऑप्शन लगाना था और साथ में इन तथ्यों को भी ध्यान रखना था। चलिए इस प्रश्न का उत्तर दीजिए। हम्म, हाँ, पहला भी जानना चाहते हैं तो पहला भी बता देता हूं। इन्होंने पूछा है सर पहला जैन सम्मेलन, तो जो फर्स्ट रिलीजियस काउंसिल हुई थी ये पाटलिपुत्र में हुई थी चंद्रगुप्त मौर्य के समय। पाटलिपुत्र में फर्स्ट काउंसिल हुई थी चंद्रगुप्त मौर्य के समय, और सेकंड हुई थी यहां पर वल्लभी में गुजरात में। ठीक, तो दो जैन सम्मेलन हुए, पहला पाटलिपुत्र में चंद्रगुप्त मौर्य के समय और सेकंड वल्लभी में। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पर आते हैं। 326 ईसा पूर्व में सिकंदर और राजा पोरस के बीच युद्ध किस नदी के किनारे लड़ा गया था? हम्म, वेरी गुड। तो जरा इसका आंसर देखते हैं बच्चों। देखिए, सिकंदर और पोरस की लड़ाई को हम एक और नाम से जानते हैं, इसे कहते हैं बितस्ता का युद्ध। इसे बितस्ता का युद्ध कहते हैं, जो कि 326 बीसी में लड़ा गया, यानी battle of Vitasta, battle of Vitasta. ठीक है, टाइमिंग है 326 बीसी। इसके साथ साथ इसे एक और नाम से जानते हैं, हाइडेस्पीज का युद्ध। इसे हाइडेस्पीज का युद्ध भी कहा जाता है, यानी इसे battle of, battle of Hydaspes भी कहते हैं, हाइडेस्पीज का युद्ध भी कहते हैं, जो कि ग्रीक टर्मोलॉजी में है। तो चाहे हाइडेस्पीज का युद्ध है, चाहे बितस्ता यानी बैटल ऑफ बितस्ता है, दोनों का टाइमिंग 326 बीसी, किसके बीच में? सिकंदर और पोरस। सिकंदर का एक अन्य नाम जो ग्रीक नेम है इसका, वो है अलेक्जेंडर। तो अलेक्जेंडर का ही भारतीय रूपांतरण है सिकंदर, यानी अलेक्जेंडर ग्रीक नेम है और इसका भारतीय नाम हो गया सिकंदर। तो अलेक्जेंडर ने 326 बीसी में इंडिया पर अटैक किया था, भारत पर आक्रमण किया था, सिंधु नदी पार की थी, और उस समय जो पोरस का राज्य था ये झेलम नदी के तट पर बसा हुआ था। तो इसका आंसर बच्चों अब आप समझ गए होंगे, डी ऑप्शन होगा, आपने डी ही फिलहाल लगाया है। तो 326 बीसी में पोरस और सिकंदर के बीच एक ऐतिहासिक लड़ाई हुई।
और इसमें भले ही पोरस हार गया, लेकिन सिकंदर उसकी वीरता से प्रभावित हुआ और सिकंदर ने यहाँ पोरस को उसका राज्य लौटा दिया। तो ये कहानी है पोरस और सिकंदर के युद्ध की। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए। माउंट आबू स्थित मशहूर दिलवाड़ा मंदिर निम्नलिखित में से किस समुदाय का पवित्र तीर्थ स्थल है? The famous Dilwara temples of Mount Abu are a sacred pilgrims place for the, क्या आंसर होगा? आंसर दीजिए। देखिए, आप एक बात समझिए बच्चों, कम से कम ये बात मैंने बीसों बार रिपीट कर दी कि आपका एग्जाम ऑब्जेक्टिव नेचर का एग्जाम है, मेरे लिखने का कोई विशेष फर्क नहीं पड़ता, आपको समझना ज्यादा है। और जितने भी इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी आती है वो मैं बार-बार इंग्लिश में लिख रहा हूं। जैसे अभी बैटल ऑफ हाइडेस्पीज की बात की, बैटल ऑफ बिसस्ता की बात की, तो आप उसमें पूरे सेंटेंस की फ्रेमिंग इंग्लिश में करें ही नहीं, जरूरत ही नहीं है। जबरदस्ती यहां पर प्रयास ना करें, आवश्यकता के अनुसार ही काम करें, क्योंकि मैं यहां पर ज्यादा से ज्यादा चीजें डिस्कस करना चाहता हूं, लिखाना नहीं। लेकिन अब बताने के लिए आपके लिए सिर्फ लिख रहा हूं। तो जब मैं टर्मिनोलॉजी को इंग्लिश में बोल रहा होता हूं, आप अपने से नोट डाउन कर सकते हैं। आगे बढ़ा जाए, देखिए माउंट आबू स्थित मशहूर दिलवाड़ा मंदिर की बात की गई है, इसके बारे में जरा जान लेते हैं। तो दिलवाड़ा मंदिर जो कि माउंट आबू पर स्थित है, इसके बारे में एक ध्यान ची-, ध्यान दीजिएगा आप, ये राजस्थान राज्य में, भाई अब राजस्थान को मत कहिएगा, इंग्लिश में लिख दीजिए, इतना तो आप सब लिख ही सकते हैं, ठीक है। तो राजस्थान में एक जगह है सिरोही, सिरोही आप जानते ही होंगे। दूसरा ये जो माउंट आबू है ये भी आप जानते हैं अरावली पहाड़ियों का ही भाग है, ये अरावली रेंज में ही है, <clears throat> Aravalli पहाड़ियों का ही हिस्सा है, यानी ये अरावली हिल्स का ही पार्ट है। तो अरावली हिल्स में लोकेटेड है माउंट आबू, राजस्थान के सिरोही में है। और इसके साथ साथ यहां पर तीसरी बात ध्यान दीजिएगा, उस समय पश्चिमी भारत में एक राजवंश का शासन था जिसका नाम था चालुक्य वंश, चालुक्य डायनेस्टी, ठीक है, चालुक्य डायनेस्टी। अब इसी से रिलेट करके तथ्य आपको बताने जा रहा हूं कि चालुक्य वंश के एक राजा हुए, चालुक्य वंश के राजा, उनका नाम था भीमदेव, भीमदेव प्रथम, ठीक है। तो king of Chalukya dynasty, king of Chalukya dynasty, चालुक्य डायनेस्टी, इनका नाम था भीमदेव फर्स्ट, भीमदेव फर्स्ट। और इन्हीं के एक फ्यूडल थे, सामंत थे, यानी कि इनके मिनिस्टर थे, मंत्री कह सकते हैं आप, मिनिस्टर या इनके मंत्री थे, उनका नाम था बिमल शाह। बिमल शाह, बिमल शाह। दूसरी बात ये ध्यान रखिएगा कि ये लोग जैन धर्म को संरक्षण देते थे, जैन रिलीजन को पैट्रोनाइज किया, इसको इन्होंने संरक्षण प्रदान किया था, यानी ये इसके पैट्रॉन थे किसके, जैन रिलीजन के। तो इस तरीके से यहां पर आप कह सकते हैं कि इन लोगों ने जो मंदिर बनवाया, बिमल शाह ने ही ये मंदिर बनवाया था, जिसका नाम है दिलवाड़ा मंदिर। किसने बनवाया? बिमल शाह ने। और चूंकि ये जैन धर्म के अनुयायी थे तो स्वाभाविक है कि ये मंदिर भी जैन तीर्थंकरों को ही समर्पित है। तो आंसर क्या हो जाएगा? Option B. तो जिन लोगों ने बी ऑप्शन चुना है वो बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं। चौदह तीर्थंकर से, अच्छा आप कुछ और पूछ रहे हैं, चौदह तारीख से पेड होगा क्या? बिल्कुल, यहां पर GS foundation batch fourteen of November से स्टार्ट होगा। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, गौतम बुद्ध का वास्तविक नाम क्या था? सर फाउंडेशन बैच में ओनली ज्योग्राफी पढ़नी हो तो मिल जाएगी। विजय वर्मा जी, फाउंडेशन बैच में तो कंप्लीट जीएस पढ़ने पर ही बेनिफिट है, केवल ज्योग्राफी पढ़ने की आवश्यकता आपको नहीं है, क्योंकि उसका पोर्शन फिर बहुत छोटा हो जाएगा। बाकी आप एक बार abhinay maths एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें, वहां सारी जानकारी आपको दे दी जाएगी। चलिए, तो गौतम बुद्ध के बारे में प्रश्न पूछा गया है, तो महात्मा बुद्ध के बारे में कुछ चीजें पूछी गई हैं, जरा इसको जानते हैं। महात्मा बुद्ध, महात्मा बुद्ध, अब इनके बारे में सबसे पहला महत्वपूर्ण तथ्य आपको ध्यान देना है, जन्म कब हुआ? तो 563 ईसा पूर्व में, पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में, यानी 563 बीसी में, ये याद रखिएगा। दूसरा बर्थ प्लेस यानी जन्म स्थान भी एग्जाम में आ सकता है, तो अगर बर्थ प्लेस पूछते हैं जन्म स्थान, तो लुम्बिनी, लुम्बिनी, लुम्बिनी कपिलवस्तु राज्य के अंतर्गत स्थित था। कपिलवस्तु जो नेपाल की तराई में स्थित है। इसी तरीके से यहां पर आपसे तीसरा पूछा जा सकता है, इनके पिता का नाम क्या था, इनके फादर कौन थे, तो उनका नाम था शुद्धोधन। इनके फादर का नाम था शुद्धोधन और ये कपिलवस्तु के शाक्य गणराज्य के प्रधान थे।
कपिल वस्तु के शाक्य गण के प्रधान थे, शाक्य गण के प्रधान थे, यानी हेड ऑफ शाक्यगण। तो वज्र संघ के अंतर्गत शाक्यों का राज्य आता था और उसी के ये हेड थे, कपिलवस्तु के राजा थे शुद्धोधन। फिर इसके बाद इनकी माता का नाम, इनकी मदर का नेम था महामाया। महामाया या माया देवी इनकी मदर का नेम था, जिनका देहांत इनके जन्म के सातवें दिन हो गया। महात्मा बुद्ध के बर्थ के सेवेंथ डेज पर इनकी मदर एक्सपायर हो गई, उनका स्वर्गवास हो गया। फिर इनकी अर्ली चाइल्डहुड केयर की, इनका पालन पोषण जिस महिला ने किया उसका नाम था प्रजापति गौतमी, जो इनकी मौसी थी। प्रजापति गौतमी यानी इनकी मौसी प्रजापति गौतमी ने इनकी अर्ली चाइल्डहुड केयर की, इनका पालन पोषण किया। फिर इसके साथ साथ यहां पर यह भी ध्यान रखिएगा कि महात्मा बुद्ध ने उनतीस साल की उम्र में, उनतीस वर्ष की उम्र में गृह त्याग कर दिया, घर छोड़ दिया, इन्होंने गृह त्याग कर दिया। तो हाउस छोड़कर, घर छोड़कर ये चले गए ज्ञान प्राप्ति के लिए और फाइनली इनको बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति हुई। ठीक है, तो ये सारी चीजें आप बौद्ध धर्म में पढ़ने वाले हैं, लेकिन इतनी बेसिक बातें अगर आप जानते हैं तो आपको बहुत सारे प्रश्नों के उत्तर में मदद मिलेगी। जैसे यहां पूछा गया इनका वास्तविक नाम क्या था, तो आंसर क्या लगाएंगे, इनका वास्तविक नाम था सिद्धार्थ। ठीक है, तो ऑप्शन ए आपको बच्चों यहां पर आंसर चुनना था। दूसरी बात, इनका विवाह हुआ था किससे, इनकी पत्नी का नाम था यशोधरा, और यशोधरा से इन्हें एक संतान पैदा हुई थी, एक बेटा हुआ था और उस बेटे का नाम था राहुल। इनकी बायोग्राफी से रिलेटेड अक्सर प्रश्न आते हैं। फिर इसके बाद यहां एक बात और ध्यान दीजिएगा कि इन्होंने जो गृह त्याग किया था, इस घटना को बौद्ध धर्म में एक नाम दिया गया है, इसे महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। महाभिनिष्क्रमण, ठीक है, तो गृह त्याग को कहते हैं महाभिनिष्क्रमण, महाभिनिष्क्रमण के नाम से इसको जानते हैं। फिर इसी तरीके से इन्हें ज्ञान की प्राप्ति जब हुई बोध गया में, तो इसी को कहा गया वो तथागत हो गए, यानी यहां से इनका नाम पड़ा तथागत। तो तथागत का मतलब होता है जिसे सत्य का ज्ञान हो गया हो, इन्हें ट्रुथ पता चल गया जीवन का, और ये इनलाइटेड पर्सन बन गए। और इनलाइटेड, इनलाइटमेंट के बाद ये कहलाए बुद्ध। तो बुद्ध का मतलब होता है एनलाइटेड पर्सन, एनलाइटेड पर्सन यानी ज्ञानी व्यक्ति। तो इस तरह से प्रश्न भी आपके पेपर में बच्चों आ सकता है, हालांकि यहां आंसर ए लगाना आपको। आगे बढ़ा जाए, हम्म गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो अब इस प्रश्न का उत्तर तो आप दे ही पाएंगे क्योंकि मैंने अभी अभी चर्चा कर दी। बोध गया में, बोध गया में एक पीपल वृक्ष के नीचे, एक पीपल ट्री के नीचे, पीपल वृक्ष के नीचे इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी और वो वैशाख का महीना था और वैशाख की पूर्णिमा का दिन था। ठीक है, पूर्णिमा मतलब होता है फुल मून, फुल मून था। और वैशाख आप जानते हैं हिंदी कैलेंडर का एक महीना है। वैशाख के फुल मून, वैशाख पूर्णिमा के दिन पीपल ट्री के नीचे इन्हें इनलाइटमेंट हुआ और इसी पीपल वृक्ष को क्या कहते हैं? बोधि ट्री कहा जाता है, इसे बोधि वृक्ष कहा जाता है। और बोधि का मतलब ही होता है ज्ञान। तो यहां से आपको यह ध्यान रखना है कि बोध गया का क्या महत्व है। बाकी सारनाथ वो जगह है जहां पर इन्होंने अपना प्रथम उपदेश दिया था, यानी फर्स्ट सरमन दिया। तो अगर एग्जाम में आ गया कि इन्होंने अपना फर्स्ट सरमन कहां पर दिया था, तो आंसर क्या लगाएंगे बच्चों? सारनाथ में, उत्तर प्रदेश में, बनारस के पास। इंग्लिश में मई मंथ कह रहे हैं, हाँ बिल्कुल। तो वैशाख महीने में फुल मून के दिन पीपल ट्री के नीचे इनका एनलाइटमेंट हुआ और इसी को हम बुद्ध पूर्णिमा भी कहते हैं, यानी इसी पूर्णिमा को हम लोग बुद्ध पूर्णिमा कहते हैं। और आप लोगों को गेस्टेड हॉलिडे भी मिलता है, छुट्टी का दिन, अवकाश का दिन। ये सारी बातें आप सब यहां पर जानते होंगे। तो चलिए आगे बढ़ा जाए, अब यहां पर अगले प्रश्न की तरफ मूव करते हैं। बताइए, मैं बोध गया से हूं सर, मैं बोध गया से हूं। चलिए रवि कुमार जी, आप महात्मा बुद्ध के इनलाइटमेंट प्लेस से हैं, ये बड़ी सौभाग्य की बात है। तो आपका इनलाइटमेंट तो हो चुका है। लाइट ऑफ एशिया, बिल्कुल एडविन अर्नाल्ड की बहुत फेमस बुक है लाइट ऑफ एशिया, बिल्कुल सही कहा आपने। सबसे ज्यादा उपदेश श्रावस्ती में दिया था, कौशल की राजधानी श्रावस्ती में। किस स्थल पर भगवान बुद्ध ने चार महान सत्य, देखिए जो चार महान सत्य यहां पर लिखा हुआ है बच्चों, इस चार महान सत्य को कहते हैं चार आर्य सत्य। चार आर्य सत्य यानी four Aryan truth, four Arya truth. ठीक है, कौन से ट्रुथ थे? तो जैसे इन्होंने पहला सत्य बताया कि जीवन में दुख होता है, जीवन में जीवन है तो जीवन में दुख जरूर आएगा, यानी सौरों की बात की है इन्होंने। इसी तरीके से दूसरा आप देखें तो ये कहते हैं प्रत्येक दुख का कारण होता है, दुख का कोई ना कोई कारण होता है, यानी cause of sorrow, cause of sorrow की बात करते हैं। इसी तरीके से कहते हैं दुख को दूर किया जा सकता है, यानी रिसेशन ऑफ सॉरो। तो दुख को दूर किया जा सकता है, यानी एक तरीके से इसके रेमेडी की बात करते हैं। और फिर ये दुख दूर करने के मार्ग बताते हैं, जिसमें एट फोल्ड पाथ इन्होंने बताया, एट फोल्ड पाथ बताया, इसी को कहा गया अष्टांगिक मार्ग। आठ मार्ग बताए तो इसे अष्टांगिक मार्ग कहा गया, यानी एट फोल्ड पाथ। तो कहा जीवन मिला है तो दुख होगा ही, फिर दुख का कोई ना कोई कारण भी होगा, अगर उस कारण को खत्म किया जाए तो दुख दूर हो जाएगा। और दुख दूर करने के लिए उन्होंने आठ तरीके बताए हैं, आठ मार्ग, जिसको अष्टांगिक मार्ग कहा जाता है। तो इस तरीके से यहां पर आप कहेंगे कि जो ये चार आर्य सत्य का सिद्धांत है, इन्होंने अपने पहले उपदेश में यही बताया था। और ये पहला उपदेश कहां दिया था, अभी अभी हम लोग देख चुके हैं सारनाथ में। तो आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन। ठीक है, आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ते हैं। प्रथम बौद्ध परिषद कहां आयोजित हुई थी? The first Buddhist council was held at. हाँ, कोर्स ड्यूरेशन के बारे में सब कुछ आपको विस्तार से बताऊंगा, थोड़ा आप धैर्य रखिए। मैं बहुत जल्दी आप सबको एक यहां पर वीडियो शेयर करूंगा। हम्म, दुआ करो इतना अच्छा सर जीएस पढ़ा रहे हैं, 45 नंबर जीएस में आएगा पेपर में। बहुत बहुत धन्यवाद आपका उत्कर्ष जी। चलिए इस प्रश्न का उत्तर देखिए, बौद्ध परिषद टर्म आया है बच्चों, यहां गौर करिएगा। बौद्ध परिषद किसे कहा गया है? बौद्ध धर्म के सम्मेलन को। बौद्ध धर्म के सम्मेलन को, यानी कि जो बौद्ध धर्म की रिलीजियस काउंसिल होती थी उसी को बौद्ध परिषद कह रहे हैं, यानी इसे हम बुद्धिस्ट, बुद्धिस्ट रिलीजियस कॉन्फ्रेंस भी कह सकते हैं। ये बुद्धिस्ट रिलीजियस कॉन्फ्रेंस थी, ठीक है। अब यहां पर यह भी आप पढ़ चुके हैं कि कुल मिला के चार काउंसिल हुई थी, यानी चार परिषदें आयोजित हुई थी, जिसमें से प्रथम के बारे में आपको अभी पिछली क्लास में क्या बताया, किस स्थान पर हुई थी। तो प्रथम यहाँ पर आपको मैं बता चुका हूँ कि मगध की जो आरंभिक राजधानी थी राजगृह, यहाँ पर आयोजित हुई, और इसका संरक्षक कौन सा शासक था? तो अजात शत्रु था। ठीक है, अजात शत्रु। फिर इसी तरीके से जो सेकेंड रिलीजियस काउंसिल हुई थी, ये कहाँ हुई थी? तो सेकेंड मैंने आपको बताया था कि <coughs> कालाशोक के समय वैशाली में आयोजित हुई थी, तो वैशाली में, और इसका संरक्षक था कालाशोक। फिर इसी तरीके से अगर देखा जाए तो तीसरी बौद्ध संगीत थर्ड रिलीजियस काउंसिल बुद्धिस्ट में यह कहाँ हुई? पाटलिपुत्र में हुई थी, और यहाँ पर संरक्षक कौन था? तो आंसर क्या लगाएँगे? अशोक था। फिर ऐसे ही चौथी बौद्ध परिषद फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ हुई थी? तो कुंडलवन में हुई थी, और कुंडलवन कहाँ है? कश्मीर में। और इसका संरक्षण किसने किया था? इसके पैट्रॉन कौन थे? कनिष्क थे। ये चार के चारों आपको याद रखना है। इसके साथ साथ बच्चों कभी-कभी परीक्षा में यह भी आता है ये किस वंश का शासक था, तो ये हर्यंक डायनेस्टी का था। कालाशोक किस वंश के थे, तो ये शिशुनाग वंश के शासक थे। और इसी तरीके से अशोक किस वंश के थे, तो ये मौर्य वंश के शासक थे। और कनिष्क किस वंश के थे, तो ये कुषाण वंश के शासक थे। ठीक, तो कश्मीर में कुंडलवन में फोर्थ हुई, और राजगृह में फर्स्ट हुई, और पाटलिपुत्र में थर्ड हुई, और वैशाली में सेकंड हुई। तो चार के चारों आपके सामने लिखे हैं। क्योंकि पहला पूछा गया है तो आंसर आपको इसमें बी ऑप्शन लगाना है, लेकिन इसके साथ यहाँ पर यह भी याद रखना है। हाँ, ये क्लास फ्री चलेगी। ये 25 दिनों का जो सेशन आपका चल रहा है, ये 25 डेज तक आपको ऐसे ही सेशन मिलता रहेगा। आगे बढ़ते हैं। क्या कोर्स टायर टू से पहले खत्म हो जाएगा सर? नाजनीन जी, ये कोर्स नहीं है। आप सब पहले तो अपना कंफ्यूजन दूर कर लें। ये मैं कोर्स नहीं पढ़ा रहा हूँ, ये मैं एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस करा रहा हूँ, जो इस बार टीयर वन एग्जाम में आने वाले संभावित प्रश्न हैं, प्रोबेबल क्वेश्चंस हैं, उसका डिस्कशन करके आपके पूरे जीएस का एक क्विक रिवीजन चल रहा। ये पढ़ाई आप यहाँ पर नहीं कह सकते पूरे जीएस की। जीएस तो बहुत विस्तार से आप सबको पढ़ना है, तो हम लोग फाउंडेशन बैच में उस पर बात करेंगे। चलिए आगे बढ़ा जाए। हम्म, अगले प्रश्न की तरफ आते हैं बच्चों। निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित है, बताइए। चलिए भाई, आपको ज्ञान की प्राप्ति हो गई, बहुत बहुत बधाई आपको, आप बुद्ध हो गए, आप ज्ञानी व्यक्ति बन गए, बहुत अच्छा। चलिए इसका उत्तर दीजिए। हम्म, हाँ, बीच सफर में छोड़ के जाने वालों में नहीं हूं। मैं अपने बच्चों का दामन तब तक नहीं छोड़ता जब तक उन्हें भवसागर पार नहीं करा देता। और मेरा मानना है इस कलयुग में भवसागर पार करने का मतलब है नौकरी ले लेना। तो आप जब तक बेरोजगारी के दामन को नहीं छोड़ेंगे तब तक मैं आपका दामन पकड़े रहूंगा। ठीक, तो बेरोजगारी मिटाने के लिए सरकारी नौकरी पाना होगा और सरकारी नौकरी पाने के लिए जब तक आप प्रयास करते हैं मैं आपका उत्साहवर्धन करता रहूंगा, आपको दिशा निर्देश देता रहूंगा, आपको पढ़ाता रहूंगा। तो अगर आप ये सोचते हैं तो गलत सोचते हैं। और वैसे भी abhinay sir मेरे बहुत अजीज मित्र रहे हैं, उन्होंने मुझे एक नोबेल कॉज से जोड़ा है, ना कि केवल मॉनेटरी कॉज से। एक नोबेल कॉज मैं इसलिए कह रहा हूं, वो चाहते थे मुखर्जी नगर के कोई वरिष्ठ अध्यापक जिनके पास अनुभव बहुत अच्छा है, वो इन तरह के बच्चों को जो दूर दराज ग्रामीण क्षेत्रों में बैठे दिल्ली नहीं आ सकते, वो आकर के सर से पढ़ें। अदरवाइज मैं यहाँ दिल्ली मुखर्जी नगर में ही पढ़ाता हूं। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर जनरली मेरा नाता बहुत कम रहता, क्योंकि मैं पढ़ाते समय अनुशासन पसंद करता हूं। मेरा मानना है कि आप अनुशासित हैं, आप समय का पालन करते हैं तो आप जीवन में तरक्की कर सकते हैं, कुछ भी अचीव कर सकते हैं। लेकिन यहां पर ऑनलाइन की दुनिया में बच्चों में अनुशासनहीनता ज्यादा होती है, इनडिसिप्लिनरी एक्टिविटी करते हैं, उन्हें शायद ये नहीं पता होता है कि उससे अपने नैतिक बल को कमजोर करते हैं, अपने माता-पिता के संस्कारों का अपमान करते हैं, अपने गुरुजनों का भी अपमान होता है और अपने भविष्य पर एक प्रश्न चिन्ह होता है। तो बच्चों, शिक्षक का उद्देश्य यह भी होता है कि वो आपको सचरित्र बनाए, आपको चरित्रवान बनाए, आप में नैतिक बल मजबूत करे। और इसी मिशन से मैं आपसे जुड़ा हूं। बाकी आपका प्यार सम्मान मिलता रहेगा तो मैं आपके साथ निरंतर रहूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक, निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध स्थल है जो उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो सारे बौद्ध स्थल ही है। यहां पर जो कार्ले है, इसे बच्चों कार्ले कर लीजिएगा। ये कार्ले किस लिए फेमस है? यहां पर चैत्य बनाए गए, और चैत्य मैंने कहा था पूजा गृह होता है। तो यहां पर बौद्धों का जो पूजा गृह है, जहां ये प्रेयर करते थे, वो चैत्य है, और ये चैत्य यहां पर महाराष्ट्र में है। ठीक, तो कार्ले कहां पर है? महाराष्ट्र में। सांची मैं आपको बता चुका हूं, यहां स्तूप बने हुए थे, ये मध्य प्रदेश के सतना जिले के पास है। तो मध्य प्रदेश के सतना जिले में यहां सांची का स्तूप मिलता है। और अमरावती आप सब जानते हैं, ये आंध्र प्रदेश में है।
और इस तरीके से हाँ अब शायद यहाँ आंध्र प्रदेश ना कहकर आप तेलंगाना कर दीजिए। तो कुल मिलाकर के ये जान लीजिएगा कि यहाँ पर सारनाथ एक ऐसा तीर्थ स्थान है जहाँ महात्मा बुद्ध ने पहला उपदेश दिया था, फर्स्ट सरमन, और उनके प्रथम उपदेश को या फर्स्ट सरमन को यह भी ध्यान रखिएगा क्या कहा जाता है, धर्म चक्र प्रवर्तन। यानी इसको धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से भी जानते हैं और ये उत्तर प्रदेश में वाराणसी के पास है। तो आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न का बच्चों? D option. तो यहाँ डी ऑप्शन आप लगाएँगे, पहला उपदेश दिया, फर्स्ट सरमन दिया, इसे धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया। तो धर्म चक्र प्रवर्तन भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, क्या है ये टर्म भी आपको याद रखना है, धर्म चक्र प्रवर्तन, इसको यहां महात्मा बुद्ध के फर्स्ट सरमन को कहा गया। ठीक, तो आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा। चलिए अगले क्लास की ओर बढ़े। गौतम बुद्ध के उपदेशों पर आपसे पूछा गया, इसका उत्तर तो बताइएगा। सर ये क्लास 25 डेज के बाद नहीं चलेगी। जी प्रज्वल जी, प्रज्वल जी ये SSC के सीजीएल के टायर वन एग्जाम के लिए शुरू हुई है। जैसे ही टीयर वन एग्जाम ओवर हो जाएगा ये सेशन समाप्त हो जाएगा, उसके बाद मैं कोई नया सेशन स्टार्ट करूंगा और बाकी आप पेड बैचेज में निरंतर पढ़ते रहेंगे। जो मेरा जीएस फाउंडेशन बैच होगा उसमें आपको जीएस डिटेल में पढ़ाता रहूंगा। चलिए आगे बढ़े। हम्म, आंसर दीजिए इस प्रश्न का, आंसर दीजिए फटाफट बच्चों यहां पर। हाँ, गौतम बुद्ध के उपदेश मुख्य रूप से पाए जाते हैं। गौतम बुद्ध के उपदेश मुख्य रूप से पाए जाते हैं। तो आपको मैंने बताया था कि बौद्धों का प्राचीन साहित्य है त्रिपिटक, पाली भाषा में जो कि लिखा गया है, यह आप पढ़ चुके हैं पिछली भी क्लास में। और इस त्रिपिटक में तीन पिटक शामिल हैं, यानी थ्री टेक्स्ट शामिल हैं। इन्हीं थ्री टेक्स्ट को क्या कहा गया है? पिटक। तो कौन कौन से पिटक हैं ये आप पढ़ चुके हैं। सुत्त पिटक इसमें है, इसमें विनय पिटक शामिल है और इसमें अभिधम्म पिटक शामिल है। ठीक है, तीनों पर हम लोग बात कर चुके हैं पिछली क्लास में। जैसे यहां पर आप देखें, एक पिटक ये है, विनय पिटक ये है और सुत्त पिटक ये। विनय पिटक में क्या है <coughs> तो इसमें बौद्ध संघ के नियम मिलते हैं, यानी जो इनकी बुद्धिस्ट काउंसिल थी इसके नियम इसमें दिए गए, किन नियमों के तहत ये लोग यहाँ रहते थे। अभिधम्म पिटक में बुद्धिस्ट फिलॉसफी है, यानी इसमें बौद्ध दर्शन दिया गया है, बुद्धिस्ट फिलॉसफी के बारे में वर्णन है, और सुत्त पिटक में महात्मा बुद्ध के उपदेश दिए गए। तो जो प्रश्न पूछा गया इसका आंसर डी ऑप्शन आपको लगाना है, यानी जिसने भी डी ऑप्शन चुना वो बिल्कुल सही है। हाँ निशांत, बिल्कुल बिल्कुल निशांत करेक्शन कर लीजिएगा, यहाँ पर करेक्शन करके आप वही लिखिएगा जो मैंने अभी लिखा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कभी-कभी फ्लो में कुछ चीजें ऐसी भी हो जाती हैं जो आप एक्सपेक्ट नहीं करते हैं और वो फ्लो में हो जाता है क्योंकि ध्यान माइंड में कहीं और रहता है। हम अगले प्रश्न को फ्रेम करते रहते हैं कि बच्चों को क्या-क्या बताना है और फिर दूसरी तरफ निगाह रखनी पड़ती है आप सबके चैटिंग पर भी, तो इसके कारण यहां पर कभी-कभी त्रुटियां होती हैं, आप सब त्रुटियों को सुधार भी सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। भगवान गौतम बुद्ध के जीवन काल के दौरान सातवीं और छठी शताब्दी ईसा पूर्व में कितनी महान शक्तियां या महाजनपद अस्तित्व में थे? कितने महाजनपद अस्तित्व में थे ये पूछा गया है। हम्म, चलिए आंसर दीजिए फटाफट बच्चों, आंसर दीजिए। भगवान गौतम बुद्ध के जीवन काल के दौरान सातवीं और छठी शताब्दी ईसा पूर्व में कितनी महान शक्तियां या महाजनपद अस्तित्व में थे? क्या आंसर होगा? जल्दी आंसर दीजिए। देखिए अभी थोड़ी देर पहले मैं आपको बता चुका हूं कि वैदिक काल की जब हम बात करते हैं बच्चों, खासकर मैं ऋग वैदिक काल की बात करूं तो ऋग वैदिक काल में जो जन समुदाय जिस क्षेत्र में रहता था उसी को हम जन के निर्वासन क्षेत्र को ही, जहां पर ये लोग निवास करते थे, आगे चलकर जब ये बड़ा हो गया तो जनपद कहने लगे, यानी जन से बन गया जनपद। जन क्या था? तो ये लोगों के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द था, यानी कुल कबीलों का एक समूह था और कुल से होते होते ये जन बना, क्योंकि कुल, कुल से ग्राम, ग्राम से विश्व, विश्व से जन, और फिर जन जनपद में बदल गए। और फिर ईसा पूर्व छठी शताब्दी में आकर ये बड़े भूभाग पर फैल गए और ये बड़े राज्य बन गए, यानी बहुत बड़ी टेरिटरी बन गई। तो इन बड़े राज्यों को ही फिर क्या कहा जाने लगा? महाजनपद। तो बेसिकली जो महाजनपद टर्म आया, यहां जो आप देख रहे हैं महाजनपदाज लिखा है, यह है टेरिटोरियल स्टेट्स। ये टेरिटोरियल स्टेट्स को कहा गया जो साइज में काफी बड़े होते थे, इन्हीं को महाजनपद कहा गया। और बौद्ध और जैन ग्रंथों में इनकी संख्या 16 बताई गई। तो आंसर बच्चों आपको यहां पर क्या लगाना था? 16। तो जिसने भी यहां पर ये सॉरी बी कर दीजिएगा, ये ऑप्शन थोड़ा सा गलत हो गया, यहां ऑप्शन बी हो जाएगा यानी 16। तो जिन लोगों ने भी ऑप्शन बी चुना है 16 को, यहां उनको सही अंक मिलेंगे और इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा 16, क्योंकि 16 महाजनपदों का जिक्र मिलता है।
अब इनमें एक और महत्वपूर्ण बात आप जान लीजिए कि जो महाजनपद उस समय के थे, महाजनपदाज यानी बिग स्टेट्स, इनमें आप पाएंगे दो तरह की शासन व्यवस्था थी। एक राजतंत्र था, एक जगह पर राजतंत्रीय शासन चलता था यानी मोनार्की, एक जगह पर मोनार्की सिस्टम था, और दूसरी जगह पर आप देखेंगे तो गणतंत्र की व्यवस्था थी या जिसको गणराज्य कहा गया, गणराज्य यानी ये गणराज्य थे, गणराज्य। तो राजतंत्र और गणतंत्र या गणराज्य जैसी व्यवस्था। मोनार्की में हम देखें तो पावरफुल मोनार्क में कुल चार का नाम आता है, जिसमें मगध सबसे शक्तिशाली था। मगध की तरह ही अगर देखा जाए तो यहां पर कौशल बहुत शक्तिशाली था, और इसी तरीके से वत्स बहुत शक्तिशाली था और अवंती बहुत शक्तिशाली था। तो ये कुल मिलाकर के आप कह सकते हैं चार शक्तिशाली महाजनपद थे जो मोनार्क थे, पावरफुल मोनार्क। और गणराज्यों में सबसे शक्तिशाली था वैशाली का लिच्छवी गणराज्य, वैशाली का लिच्छव गणराज्य, <coughs> लिच्छव गणराज्य, वैशाली का लिच्छव गणराज्य जो कि वज्ज संघ का भाग था। तो वज्ज एक महाजनपद था, ये एक संघ था, आठ राज्यों का संघ यानी एट स्टेट्स का यूनियन था वज्ज। और वज्ज की जो यहां पर गणराज्यों की स्थिति थी उसमें लिच्छवी का राज्य बहुत शक्तिशाली था, जिनकी राजधानी थी वैशाली। तो ये चीजें भी आप आगे पढ़ेंगे महाजनपद काल में, महाजनपद एज में। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं बच्चों, इसका उत्तर दीजिए। बहुत सरल सा प्रश्न है और उम्मीद करता हूं कि आप सब इसका उत्तर दे पाएंगे। चलिए फटाफट उत्तर दीजिए इसका। पूछा गया है चौथी शताब्दी ईसा पूर्व के पहले। देखिए ध्यान दीजिएगा, यहां पर अगर आप नोटिस करें तो 544 ईसा पूर्व से लेकर के और 412 ईसा पूर्व तक का जो समय है, ठीक है, इस पूरे दौर में, यानी इसी को हम कह सकते हैं 544 बीसी से लेकर 412 बीसी, इस पूरे ड्यूरेशन में मगध पर जिस राजवंश ने शासन किया वो था हर्यंक वंश, हर्यंक डायनेस्टी। अब ये जो हर्यंक डायनेस्टी ने शासन किया मगध पर, हर्यंक डायनेस्टी ने जो रूल किया, इसमें आप क्या नोटिस करेंगे <clears throat> कि इसमें तीन महत्वपूर्ण शासक हुए। एक का नाम था बिंबिसार, एक शासक इसमें बिंबिसार हुआ, एक शासक इसी तरीके से इसमें अजात शत्रु हुआ। अजात शत्रु जो बिंबिसार का बेटा था और उत्तराधिकारी बना, और एक शासक इसमें उदायन हुआ, ठीक, जो अजात शत्रु का बेटा था, अभी थोड़ी देर पहले ही पढ़ा। तो इसमें से आप गौर करिएगा कि बिंबिसार और अजात शत्रु के समय में इनकी राजधानी रही राजगृह। तो यहां आंसर लगाना है ऑप्शन सी, यानी राजगृह, यह इसका उत्तर हो जाएगा। और उदायन ने एक नई राजधानी शहर बसाया जिसका नाम था पाटलिपुत्र। ये गंगा और सोन नदियों के संगम पर बसा पाटलिपुत्र, और इसे उदायन ने अपनी राजधानी बना लिया। तो पाटलिपुत्र उदायन के समय राजधानी बनी थी, ना कि आरंभ में। तो जो चौथी शताब्दी ईसा पूर्व के पहले की बात कर रहा, उसके पहले यानी आरंभिक स्थिति में बिंबिसार और अजातशत्रु के समय तो राजधानी राजगृह हुआ करती थी। तो इस प्रश्न का उत्तर बच्चों आपको सी लगाना था। लेकिन आगे अगर प्रश्न बदल कर आया कि बाद में राजगृह से राजधानी कहां बनी, पाटलिपुत्र बनी, किसने बनाया? उदायन ने। उदायन ने ही पाटलिपुत्र को बसाया था। आगे बढ़ा जाए, अगले प्रश्न पर आइए। सिकंदर महान, फिर फिल इन द ब्लैंक्स है, में पैदा हुए थे। सिकंदर महान फिल इन द ब्लैंक्स में पैदा हुए थे, क्या आंसर होगा? सिकंदर महान। देखिए अभी थोड़ी देर पहले हम लोग सिकंदर का जिक्र कर रहे थे, एक बार फिर से आप जान लीजिए कि सिकंदर का जो यूनानी नाम था वो नाम था अलेक्जेंडर। अलेक्जेंडर इनका नाम था, इनका जो मूल नाम था। दूसरा, ये मैसिडोनिया के राजा थे। मैसिडोनिया, मैसिडोनिया को ही मकदूनिया कहा गया है। मकदूनिया भारतीय नाम मकदूनिया। तो ये मैसिडोनिया के राजा थे। और मैसिडोनिया बेसिकली अगर देखा जाए तो एक यूनानी राज्य था, ये एक यूनानी राज्य था, यानी कि ग्रीक स्टेट था, ये एक ग्रीक स्टेट था। फिर दूसरी चीज ध्यान दीजिएगा कि यहां पर अलेक्जेंडर का जिक्र हुआ था कि इन्होंने भारत पर आक्रमण किया, इन्होंने भारत पर आक्रमण किया, इंडिया पर इन्वेशन किया था, इन्वेडेड ऑन इंडिया। भारत पर आक्रमण कब किया? 326 बीसी में। उस समय इनकी आयु 30 वर्ष थी, 30 इयर्स की एज में, 30 वर्ष की उम्र में इन्होंने आक्रमण किया था।
तो इसका मतलब कि ये पैदा कब हुए थे? आक्रमण के समय अगर एज 30 साल है तो 30 साल पीछे चले जाइए। तो ऐसे में अगर आप यहां पर 30 साल पीछे जाएंगे तो क्या पाएंगे? आंसर हो जाएगा 356 बीसी, क्योंकि 356 में 30 घटाएंगे तब ये 326 आएगा। तो इस तरीके से अगर इतनी तथ्यों की जानकारी आपके पास थी तो आंसर आप निकाल देते, आंसर हो जाएगा 356 बीसी, यानी ऑप्शन ए। क्लियर हो गया? आगे बढ़ा जाए। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य फिर फिल इन द ब्लैंक्स के प्रबल अनुयायी थे। Chandragupta Maurya was an ardent followers of, fill in the blanks है, आपको भरना है। सिख धर्म के थे, जैन धर्म के थे, बौद्ध धर्म के थे, ज्यूस धर्म के थे। क्या आंसर होगा बच्चों? फटाफट इसका उत्तर दीजिए, फिर मैं इसकी व्याख्या करूं। चलिए उत्तर दीजिए इसका। तो देखिए चंद्रगुप्त मौर्य किस धर्म के अनुयायी थे, इस पर प्रश्न पूछा जा रहा है, जरा इसको देखते हैं। दरअसल जब हम मौर्य वंश का इतिहास पढ़ते हैं तो इसमें तीन महत्वपूर्ण नाम आता है मौर्य डायनेस्टी में। मौर्य डायनेस्टी में तीन महत्वपूर्ण नाम आता है, कौन-कौन? मौर्य डायनेस्टी का जो शासनकाल है वो लगभग 324 बीसी से लेकर के हम कह सकते हैं शुरू होता है और समाप्त होता है लगभग 184 बीसी तक, एक सौ चौरासी ईसा पूर्व। तो 324 से एक सौ चौरासी ईसा पूर्व के दौरान इसमें कुछ महत्वपूर्ण नाम आए, जिसमें एक नाम है चंद्रगुप्त मौर्य का, जो इसके फाउंडर थे। फिर चंद्रगुप्त मौर्य का बेटा गद्दी पर बैठा जिसका नाम था बिंदुसार। तो इसके बाद बिंदुसार की सत्ता आती है और बिंदुसार का बेटा फिर गद्दी पर बैठा जिसका नाम है अशोक। तो यही तीन सबसे महत्वपूर्ण शासक हुए। अब तीनों के धर्म की बात करें तो अशोक आप सब जानते हैं, इन्होंने बौद्ध धर्म अपनाया था, बुद्धिज्म को अडॉप्ट किया था। बिंदुसार की अगर बात करें तो इन्होंने आजीवक संप्रदाय को अपनाया था। और चंद्रगुप्त मौर्य की बात करें तो इन्होंने, ध्यान रखिएगा, जैन धर्म को अपनाया था, यानी ये जैन धर्म का अनुसरण करते थे। तो तीनों बातें अहम है। अशोक ने बौद्ध धर्म अपनाया, बिंदुसार ने आजीवक संप्रदाय और चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन को। अब एक बात और ध्यान लीजिए कि चंद्रगुप्त मौर्य के जो धर्म गुरु थे, जो इनके रिलीजियस टीचर थे, जिन्होंने इन्हें जैन धर्म की दीक्षा दी थी, उनका नाम क्या था? तो उनका नाम यहां पर था भद्रबाहु।
भद्रबाहु। तो आप सब बच्चों जानते ही हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य ने एक किंगडम की फाउंडेशन रखी, एक डायनेस्टी की फाउंडेशन रखी, मौर्य डायनेस्टी। चंद्रगुप्त मौर्य के जो राजनीतिक गुरु थे, पॉलिटिकल मेंटोर, पॉलिटिकल टीचर, वो तो सभी लोग जानते हैं चाणक्य थे, यानी कौटिल्य थे। और चंद्रगुप्त मौर्य के जो धर्म गुरु थे, जो रिलीजियस टीचर थे, उनका नाम था भद्रबाहु, और भद्रबाहु ने ही इन्हें जैन धर्म में दीक्षित किया था। तो ये प्रश्न आपके पेपर में आ सकता है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने किस धर्म को अपनाया और चंद्रगुप्त मौर्य के धर्म गुरु कौन थे, तो दोनों का उत्तर आप दे पाएंगे। और इस तरह से इस प्रश्न का उत्तर आपको बी ऑप्शन लगाना है, यहां पर बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ मूव करते हैं। अगला प्रश्न भी बहुत महत्वपूर्ण है। गुजरात में झील, कौन सी झील, इस पर प्रश्न पूछा गया। वस्तुतः एक कृत्रिम जलाशय है जो मौर्यों के शासन के दौरान बनाया गया था। तो अब इस पर कुछ जानकारी आप लीजिए। देखिए, एक झील है, इसका नाम है सुदर्शन झील। सुदर्शन झील, इस पर एक बांध का निर्माण किया गया था। बांध का निर्माण जिससे किसानों को सिंचाई की सुविधा दी जा सके। तो सुदर्शन लेक पर, सुदर्शन लेक पर एक डैम बनाया गया था और इस डैम को बनाने के पीछे पर्पस था इरिगेशन वाटर सप्लाई, सिंचाई के लिए पानी की आपूर्ति। इसी बांध का निर्माण मौर्य शासक चंद्रगुप्त मौर्य के समय किया गया था। यह चंद्रगुप्त मौर्य के समय हुआ था और उस समय इस इलाके का जहां पर यह बांध बनाया गया, जो गवर्नर था उसका नाम था, चंद्रगुप्त मौर्य का जो गवर्नर था उसका नाम था पुष्यगुप्त वैश्य। पुष्यगुप्त वैश्य ने इसका निर्माण कार्य करवाया था। फिर चंद्रगुप्त मौर्य के बाद जब अशोक का शासनकाल था तो अशोक के समय इस बांध की मरम्मत कराई गई, यानी इस डैम को एक तरीके से आप कह सकते हैं रिपेयर किया गया, क्योंकि इसमें कुछ दिक्कतें आ गई थी। तो अशोक के समय यहां का गवर्नर था, उसका नाम था तुसास्प, और तुसास्प ने इसकी मरम्मत कराई। फिर आगे चलकर आप देखेंगे कि शक वंश के एक राजा हुए, उनका नाम है रुद्रदामन। रुद्रदामन ये एक महान राजा हुए शक डायनेस्टी के, और इनके समय में पश्चिमी भारत में शक साम्राज्य कायम हुआ। और इनके समय में यहां पर आप देखेंगे जो गवर्नर था उसका नाम था सुविशाख।
फिर इसी के बाद आप देखेंगे गुप्त काल में एक महान राजा हुए जिनका नाम था स्कंदगुप्त, और स्कंदगुप्त के समय यहाँ पर चक्रपालित यहाँ के गवर्नर हुए, चक्रपालित जिनका संबंध था पर्णदत्त से। ठीक है, तो इस तरीके से इन लोगों के शासनकाल में सुदर्शन झील का उल्लेख आता है। और सुदर्शन झील का उल्लेख किसमें मिलता है? तो एक अभिलेख मिला है जिसका नाम है जूनागढ़ अभिलेख। जूनागढ़ अभिलेख बेसिकली जूनागढ़ गुजरात में एक जगह है और इसी अभिलेख में जो कि रुद्रदामन से जोड़ा जाता है, इस बात का जिक्र आता है कि यहाँ पर यह झील बनाई गई थी। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? Option D. लेकिन इसमें जानकारी क्या रखनी आपको कि किन किन शासकों का संबंध इस लेख से रहा है या किसने इस बांध की मरम्मत कराई है। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने भी, अशोक ने भी, रुद्रदामन ने भी, स्कंदगुप्त ने भी। और ये जो गुजरात में जिस जगह पर इसे बनाया गया था इसी का नाम गिरनार है। तो गिरनार का ये क्षेत्र था। गिरनार के एडमिनिस्ट्रेटर या प्रशासक थे पुष्यगुप्त वैश्य, और फिर चंद्रगुप्त मौर्य के समय इनकी देखरेख में ही ये बांध बनाया गया। जब ये बांध टूट गया तो अशोक के समय तुषास्प ने इसको रीबिल्ड करवाया, इसकी मरम्मत कराई। फिर ऐसे ही रुद्रदामन जो कि शक डायनेस्टी के रूलर हुए, इनके समय सुविशाख ने इसकी मरम्मत कराई और फिर स्कंदगुप्त के समय चक्रपालित की देखरेख में इसका निर्माण किया गया। तो ये सारे तथ्य यहां पर अहम थे। अब आते अगले प्रश्न पर। <coughs> अगले प्रश्न का उत्तर दीजिए बच्चों। पूछा गया है निम्नलिखित में से किसने 1877 ईस्वी में अशोक के शिलालेखों का एक सेट प्रकाशित किया? Who among the following published a set of Ashokan inscriptions in the year 1877? देखिए बच्चों, यहां पर आप सब ये तथ्य तो जानते ही होंगे, एक टर्म आया अभिलेख या शिलालेख। शिलालेख यानी इंग्लिश में इसे कहते हैं इंस्क्रिप्शंस। इंस्क्रिप्शंस की बात हो रही है। ये इंस्क्रिप्शंस बेसिकली होता क्या है? पत्थरों पर, पत्थरों पर उत्कीर्ण लेख। उत्कीर्ण लेख को कहा जाता है इंस्क्रिप्शंस, यानी written accounts, written accounts inscribed Inscribed on stone. तो जो स्टोन पर इंस्क्राइब्ड किया जाता है, यानी उसे छीनी हथौड़ी से काट कर लिखा जाता है, उसे शिलालेख या अभिलेख कहते हैं। अब एक और अहम तथ्य जान रखिएगा कि भारत में जो सबसे प्राचीन शिलालेख मिलते हैं, यानी अभिलेख लिखवाने की परंपरा, अभिलेख लिखवाने की परंपरा, अभिलेख लिखवाने की परंपरा किसने प्रारंभ की, तो ट्रेडिशन किसने स्टार्ट किया इसका, अगर ऐसा कोई प्रश्न आता है पेपर में तो ध्यान रखिएगा आंसर क्या हो जाएगा, सम्राट अशोक। अशोक ने ही यहां पर, एम्परर अशोका ने ही यहां पर सबसे पहले ऑफिशियल इंस्क्रिप्शंस लिखाने का ट्रेडिशन स्टार्ट किया था। अब यहां एक और बात ध्यान दीजिएगा कि जो अशोक के अभिलेख हैं, इसकी खोज की अगर हम बात करें तो इसकी खोज जिस अंग्रेज व्यक्ति ने की थी उसका नाम था टिफेन थेलर ने। टिफेन थेलर ने इसे खोजा था और उसके बाद इसको पढ़ने में जिस व्यक्ति को सफलता मिली थी, इसको पढ़ने में जिस व्यक्ति को सफलता मिली, यानी जिसने इसे डिसाइफर्ड किया, डिसाइफर्ड की अगर हम बात करें तो उसका नाम था जेम्स प्रिंसेप। जेम्स प्रिंसेप उसका नाम था जिसने 1837 में इसे पढ़ा। और इसे क्यों डिसाइफर्ड कर पाया वो? क्योंकि ये ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखे थे और ब्राह्मी को पढ़ा इसी ने, तो ब्राह्मी को पढ़ने में इसे सफलता मिली। ये इसकी स्क्रिप्ट का नाम है, यानी लिपि का नाम है जिसमें ये अभिलेख लिखा है। तो ये ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखा गया है और चूंकि इस स्क्रिप्ट को पढ़ने में जेम्स प्रिंसेप को सक्सेस या सफलता मिली, इसीलिए वो इसे डिसाइफर्ड कर पाया, इसे पढ़ पाया और उसने बताया ये अशोक के अभिलेख है। अब यहां प्रश्न कुछ और है। प्रश्न अगर आप देखें तो क्या कह रहा है कि 1877 में यहां अशोकन इंस्क्रिप्शंस को किसने पब्लिश करवाया एक सेट के रूप में, तो इसमें योगदान दिया था अलेक्जेंडर कनिंघम ने। ये बेसिकली अलेक्जेंडर कनिंघम नाम है, तो अलेक्जेंडर कनिंघम इसका आंसर हो जाएगा, यानी सी ऑप्शन बच्चों आपको लगाना। तो तीन अहम बातें यहां तैयार रखनी है। पहला प्रश्न कि प्राचीन भारत में सबसे पहले राजकीय अभिलेख लिखाने का ट्रेडिशन किसने स्टार्ट किया? Who started the tradition to inscribe the official inscriptions? तो आंसर क्या हो जाएगा? मौर्यन एम्परर अशोका, यानी मौर्य सम्राट अशोक ने। दूसरा प्रश्न हो गया, अशोक के इंस्क्रिप्शंस किस स्क्रिप्ट में मिलते हैं?
अशोक के अभिलेख किस लिपि में लिखे गए हैं? तो आंसर हो जाएगा ब्राह्मण स्क्रिप्ट। ब्राह्मी स्क्रिप्ट का मतलब यहाँ पर <clears throat> कि लिखने की एक स्टाइल थी जिसे हम लिपि कहते हैं, लेखन कला शैली को लिपि कहा जाता है और यह ब्राह्मी लिपि में लिखी गई है। फिर ब्राह्मी लिपि के बारे में एक तथ्य याद आ गया बच्चों, यह भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्या पता एग्जाम में आ जाए, इसे भी आप ध्यान रखेंगे। इसे mother of, mother of mostly Indian script भी कहा जाता है, यानी भारत की अधिकांश लिपियों का जन्म ब्राह्मी से ही हुआ, इसीलिए ब्राह्मी को मदर स्क्रिप्ट की संज्ञा दी जाती है, मातृ लिपि कहा जाता है। तो भारत की अधिकांश लिपियों का जन्म ब्राह्मी से हुआ, इसीलिए इसको मातृलिपि कहते हैं। यह भी एक फैक्ट है, याद रखिएगा। अब आप साथ में यह भी ध्यान रखिए कि अशोक के अभिलेखों को खोजा किसने था? टीफेन थेलर ने। अशोक के अभिलेखों को डिसाइफर्ड किसने बनाया? तो जेम्स प्रिंसेप ने। कब पढ़ा? 1837 में। और अशोक के इंस्क्रिप्शंस का एक पूरा सेट पब्लिश किसने करवाया? तो अलेक्जेंडर कनिंघम ने। ये सारे फैक्ट हो गए। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पर आते हैं। हम्म, अगला प्रश्न ध्यान से पढ़िए। निम्न में से कौन अशोक के अभिलेखों को समझने या पढ़ने वाला विद्वान था? तो ये तो बच्चों अभी अभी मैंने आपको बता दिया, आंसर आप लगाएँगे सी ऑप्शन, यानी जेम्स प्रिंसेप। और ईयर भी मैंने आपको बता दिया 1837, 1837 में इन्होंने यहाँ पर इसे पढ़ा था। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की तरफ आते हैं। अशोक के शिलालेख किस लिपि में लिखे गए, किस लिपि का प्रयोग किया गया? तो यह भी मैंने आपसे डिस्कस कर दिया, इसमें ब्राह्मी लिपि का प्रयोग किया गया है, तो यह भी आप आंसर लगा पाएँगे। और ब्राह्मी के बारे में ही कह रहा था, इसे मदर स्क्रिप्ट भी कहा जाता है। मोस्टली इंडियन स्क्रिप्ट के लिए यह मातृ लिपि के रूप में जानी जाती है। तो ब्राह्मी लिपि में अशोक के अभिलेख, ज्यादातर लिपियों में ब्राह्मी का, ज्यादातर अभिलेखों में ब्राह्मी लिपि का ही प्रयोग किया गया है। आगे बढ़ते हैं, चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। <coughs> कलिंग का युद्ध, फिर वर्ष लिखा है और फिर फिल इन द ब्लैंक्स है। आंसर बताना है कि कलिंग का युद्ध किस वर्ष में हुआ था। क्या आंसर होगा? कलिंग का युद्ध किस वर्ष में हुआ था? देखिए तो कलिंग के युद्ध का इतिहास में बड़ा विशेष महत्व है, क्योंकि इसी ने एक महान राजा को जन्म दिया था।
कलिंग युद्ध के पश्चात ही अशोक के जीवन में एक महान परिवर्तन का दौर शुरू होता है। तो देखिए, सबसे पहली बात, कुछ ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे अगर आप नोटिस करेंगे तो 273 बीसी ये ईयर इंपॉर्टेंट है, फिर इसके बाद 269 बीसी ये ईयर इंपॉर्टेंट है, और फिर इसके बाद 261 बीसी ये ईयर इंपॉर्टेंट। क्या इंपॉर्टेंस है इसकी, जरा इसको समझा जाए तो जो 273 ईसा पूर्व है, इसमें आप देखेंगे अशोक का अपने भाई, अशोक के भाई थे, उनका नाम था सुसीम। अशोक और सुसीम में सत्ता के लिए संघर्ष शुरू हुआ था, उत्तराधिकार की लड़ाई शुरू हुई थी मौर्य वंश में, राजगद्दी कौन पाएगा। तो अशोक से बड़े थे सुसीम, और जब अशोक और सुसीम के पिता बिंदुसार बीमार पड़ गए तो मगध की राजगद्दी को लेकर दोनों भाइयों में सत्ता संघर्ष हुआ, यानी बैटल ऑफ सक्सेसरशिप हुआ, जिसमें अशोक विजयी रहा और उसने मगध की सत्ता प्राप्त की, वो मगध का राजा बना या मौर्य वंश का अगला सम्राट बना। तो एक तो अशोक का उत्तराधिकार की लड़ाई में जो यहाँ वर्णन आता है 273 से लेकर दो सौ उनहत्तर तक लड़ाई चली। फिर ये वो टाइम है जब अशोक का कोरोनेशन हुआ। कोरोनेशन का मतलब होता है राज्याभिषेक। तो राज्याभिषेक का मतलब अब वो औपचारिक तौर पर राजा बन गया। उसने अपने भाइयों को इस उत्तराधिकार की लड़ाई में पराजित करके बैटल ऑफ सक्सेसरशिप में डिफीट दे करके मगध की सत्ता प्राप्त की और उसका यहां से राज्याभिषेक हुआ, कोरोनेशन हुआ, यानी राजगद्दी पर बैठा। फिर इस राजगद्दी को प्राप्त करने के आठ वर्ष बाद, यानी आठ साल बाद उसने कलिंग पर चढ़ाई की। तो 261 में उसने कलिंग का युद्ध लड़ा 261 बीसी में। कलिंग इस दौरान जब अशोक और सुसीम में उत्तराधिकार की लड़ाई चल रही थी, तो इस चार साल में इस राजनीतिक अव्यवस्था का लाभ उठाकर कलिंग के राजा नंदराज ने यहां पर अपनी स्वतंत्र सत्ता बना ली थी। तो नंदराज यहां का राजा बन बैठा था और ये इंडिपेंडेंटली यहां से रूल करने लगा था। तो अशोक ने सत्ता को सुरक्षित करने के बाद, यानी मगध की सत्ता पाने के बाद कलिंग पर आक्रमण किया और 261 बीसी में इसने नंदराज को पराजित करके कलिंग को फिर से मौर्य साम्राज्य का हिस्सा बनाया। लेकिन कलिंग युद्ध एक महान युद्ध के तौर पर याद किया जाता है, क्योंकि यहीं से अशोक ने फिर बौद्ध धर्म की शरण ले ली थी और यहीं से वो बुद्धिस्ट बन गया था, यानी बौद्ध धर्म का अनुयायी बन गया था और उसके जीवन में कई महान बदलाव शुरू हुए। तो जो प्रश्न पूछा गया इसका उत्तर आपको बी ऑप्शन लगाना है। तो बी आंसर के साथ साथ आप ये बातें भी ध्यान रखिएगा, एग्जाम में आ सकता है कि अशोक का कोरोनेशन कब हुआ था, अशोक का राज्याभिषेक कब हुआ था, यानी अशोक औपचारिक तौर पर मगध का राजा कब बना था, ऑफिशियली वो मगधन किंग कब बना था, तो आंसर 269 बीसी लगाएँगे। या कितने वर्षों के बाद अपने राज्याभिषेक के कितने साल बाद उसने अटैक किया, तो आफ्टर 8 इयर्स 261 बीसी में। उस समय कलिंग का रूलर कौन था जब अशोक ने उस पर इन्वेशन किया, तो आंसर हो जाएगा नंदराज, जिसको डिफीट देकर उसने कलिंग को मौर्य एम्पायर का हिस्सा बना लिया। ये सारे तथ्य आपके लिए महत्वपूर्ण थे। चलिए अगले प्रश्न की तरफ मूव करते हैं। पढ़िए इस प्रश्न को। Who among the following was the first ruler to inscribe his message to his subjects and officials on stone surfaces, natural rocks and polished pillars? तो यही प्रश्न अभी थोड़ी देर पहले मैं आपको समझा रहा था कि ऐसे प्रश्न भी पेपर में आएँगे कि निम्नलिखित में से कौन पहला शासक था जिसने अपनी प्रजा और अधिकारियों के लिए अपना संदेश पत्थर की सतहों पर, प्राकृतिक चट्टानों और पॉलिश किए गए स्तंभों पर उत्कीर्ण किया। तो अभी थोड़ी देर पहले ही इसी पर जानकारी दे रहा था। तो यहाँ पर आंसर बच्चों क्या हो जाएगा, सम्राट अशोक ने, मौर्यन एम्परर अशोका ने। लेकिन और एक महत्वपूर्ण जान लीजिए कि अशोक ने ऐसा फारस के राजा, फारस जो आज की डेट में ईरान है, फारस के राजा डेरियस से इंस्पायर्ड होकर किया था, डेरियस से <clears throat> प्रेरित था इस मामले में। तो अशोक ने जो अभिलेख लिखवाने की ट्रेडिशन स्टार्ट किया, परंपरा शुरू की, वो किससे इंस्पायर्ड हुआ था? तो फारस के राजा डेरियस से इंस्पायर्ड हुआ था। डेरियस से प्रेरित करके उसने इसकी शुरुआत की थी। तो यहाँ पर आंसर तो आप जान ही गए हैं, ध्यान रखिएगा ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। और दूसरी बात, यहाँ जो फारस टर्म मैंने यूज किया है, ये पर्सिया, ये एक तरीके से यहाँ पर ईरान का पुराना नाम है, ये भी हो सकता है एग्जाम में काम आ जाए। और ईरान में एक डायनेस्टी थी, हखामनी डायनेस्टी, <clears throat> जिसके एक राजा हुए थे, उनका नाम था डेरियस। तो डेरियस फर्स्ट से ही इंस्पायर्ड होकर के अशोक ने अभिलेख लिखवाने की परंपरा शुरू की थी। ठीक है, तो इस पर बहुत सुंदर वाक्य लिखा गया है कि अशोक ने पत्थरों को बोलना सिखाया। मतलब यह था कि उसने बड़े-बड़े पिलर बनवाए, उस पर इंस्क्राइब्ड करवाए अपने मैसेज, और जहाँ से विजिटर्स आते जाते थे उन विजिटर्स के पास इसे, यानी जहाँ से विजिटर्स आ जा रहे हैं वहाँ इसे रखवा दिया, और इस तरीके से अशोक ने यहाँ पर काम किया। तो एक तरीके से पत्थर पर लिखे गए संदेशों को पढ़कर लोगों ने अशोक के विचारों को समझा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ मूव करते हैं, इसका उत्तर फटाफट दीजिए बच्चों।
हम्म लगभग 600 वर्षों तक परित्यक्त रहने के बाद सांची की खोज किस वर्ष की गई थी? देखिए तो सांची एक ऐतिहासिक स्थान है। सांची के बारे में हम लोग यहाँ पर अभी थोड़ी देर पहले बात ही कर चुके हैं। क्या इंपॉर्टेंस इसकी बताई कि यहाँ से एक बौद्ध स्तूप मिला। ठीक है, यहाँ से एक स्तूपा मिला है और ये स्तूप होता क्या है? तो महात्मा बुद्ध की अस्थियों पर, महात्मा बुद्ध की अस्थियों पर अस्थियों पर निर्मित समाधियाँ निर्मित समाधियाँ, जो उनके अस्थि अवशेष थे, यानी जो उनके एक तरीके से रिमेन्स थे, उन रिमेन्स पर जो यहाँ सिमेट्रीज बनाई गई, उन सिमेट्रीज को ध्यान रखिएगा, कहा गया स्तूपाज। ठीक है, अब ये स्तूप कुछ इस तरह की संरचना होती थी, गुंबदाकार ये बनता था, जैसे एक बॉल को आप उल्टा करके रख दे, कुछ वैसा इसे बनाया जाता था डोम शेप में। तो सांची में जो स्तूप बना है ये मौर्य सम्राट अशोक द्वारा बनवाया गया, अशोका के समय इसे बनाया गया था और ये अपने आप में सबसे ऐतिहासिक स्तूपों में से एक है। अब पूछा गया है कि बहुत दिनों तक परित्यक्त रहने के बाद, यानी किसी को इसके बारे में जानकारी नहीं थी, तो इसकी खोज यहां किस वर्ष हुई? तो आंसर यहां ए ऑप्शन हो जाएगा 1818 में। और खोज की थी बेसिकली जेम्स टेलर नाम के एक विद्वान हुए थे, जेम्स टेलर ने ही इसके बारे में पता लगाया। तो 1818 में एक ब्रिटिश आर्कोलॉजिस्ट थे जेम्स टेलर, जिन्होंने सांची के स्तूप के बारे में जानकारी दी। तो लगभग बहुत लंबे समय तक ये परित्यक्त रहा, यानी अबेंडेंट, यानी किसी को जानकारी नहीं रही। लेकिन जब जेम्स टेलर ने यहाँ के स्तूप के बारे में बताया तो ये एक अपने आप में ऐतिहासिक महत्व का स्थान बन गया। बाकी आप पढ़ ही चुके हैं कि ये मध्य प्रदेश राज्य में वहां के रायसेन जिले में अवस्थित है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाणिनि द्वारा रचित पुस्तक का क्या नाम? What is the name of the book written by Panini? Panini द्वारा रचित पुस्तक का नाम क्या है? तो देखिए इसमें हम लोग यहां पर पढ़ भी चुके हैं, महाभाष्य ये पतंजलि की पुस्तक है, ठीक है, पतंजलि। मिताक्षरा इसी तरीके से विज्ञानेश्वर की पुस्तक है, विज्ञानेश्वर ने लिखी है मिताक्षरा। और अष्टाध्यायी ये पाणिनि की पुस्तक है। तो आंसर यहां पर बच्चों क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, यानी डी इसमें से आपको विकल्प चुनना। तो विज्ञानेश्वर ने मिताक्षरा लिखी, पतंजलि ने महाभाष्य लिखा, पाणिनि ने अष्टाध्यायी लिखी। दरअसल इसका नाम अष्टाध्यायी इसलिए है क्योंकि इसमें आठ अध्याय हैं। तो अष्टाध्यायी का मतलब हुआ जिसमें एट चैप्टर्स दिए, अष्ट अध्याय, इससे बना अष्टाध्यायी। और ये संस्कृत व्याकरण पर लिखी गई एक महान पुस्तक है। इसमें संस्कृत व्याकरण के बारे में महत्वपूर्ण बातें पता चलती है, व्याकरणिक ज्ञान मिलता है। तो ये संस्कृत व्याकरण की एक महत्वपूर्ण रचना है। आगे बढ़ा जाए, चलिए नेक्स्ट। फिर आते हैं प्रश्न, विक्रम संवत कब आरंभ हुआ? विक्रम संवत कब आरंभ हुआ? विक्रम संवत के बारे में पूछा गया। देखिए, विक्रम एरा या विक्रम संवत ये अपने आप में आप कह सकते हैं कैलेंडर है। कैलेंडर है जहां से एक नए युग की शुरुआत होती है। तो माना जाता है कि मालवा रीजन में एक राजा हुआ था, मालवा में, मालवा यानी आज का मध्य प्रदेश का क्षेत्र, एमपी का रीजन। यहां पर एक राजा हुआ था जिसका नाम था विक्रमादित्य। विक्रमादित्य, ध्यान रखिएगा, विक्रमादित्य नाम के एक राजा हुए मालवा रीजन में। ये वो विक्रमादित्य नहीं है जो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य आप पढ़ते हैं। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य तो चौथी शताब्दी ईस्वी के हैं और ये तो बात बहुत पहले की हो रही है। तो विक्रमादित्य नाम के मालवा क्षेत्र में एक राजा हुए, इन्होंने शक वंश के राजाओं को पराजित किया, शकों को पराजित किया, इन्होंने शकों को पराजित किया, डिफीटेड सकाज। दरअसल शक डायनेस्टी एक फॉरेन डायनेस्टी थी और इन्होंने नॉर्दर्न इंडिया में अपना किंगडम बनाना शुरू कर दिया था। तो उसी दौर में विक्रमादित्य ने शकों को यहां से पराजित कर दिया और उज्जैन पर इन्होंने अपना अधिकार स्थापित किया। इसी समय इन्होंने यहां पर इसी सफलता में विक्रम संवत की इन्होंने शुरुआत की और यह घटना है सत्तावन बीसी की, यानी सत्तावन ईसा पूर्व की। तो इस प्रश्न का उत्तर बच्चों आप क्या लगाएंगे? इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, यानी 57 बीसी। तो इसका आंसर आपको डी लगाना। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। <clears throat> गांधार कला किन दो कलाओं का संयोजन है? Gandhara art is the combination of, क्या आंसर होगा?
गांधार कला किन दो कलाओं का संयोजन है? गांधार कला किन दो कलाओं का संयोजन है? Gandhara art is the combination of. देखिए, अब फिर बता दूं कि भारत में कुषाण काल कुछ मामलों में बहुत महत्वपूर्ण रहा। कुषाण युग की अगर हम बात करें, कुषाण एज की बात करें, तो इसी दौर में आप देखेंगे एक महान राजा हुए जिनका नाम था कनिष्क। कनिष्क कनिष्क कुषाण एज के सबसे महान राजा माने जाते हैं और कनिष्क के समय ही महात्मा बुद्ध की मूर्तियों का निर्माण शुरू हुआ माना जाता। महात्मा बुद्ध की मूर्तियां बननी शुरू हुई, महात्मा बुद्ध की मूर्तियां बननी शुरू हुई और इसी क्रम में आप पाएंगे कि यहां पर मूर्ति निर्माण की दो कला शैलियां आई। तो मूर्ति निर्माण की दो कला शैलियां कौन सी थीं? दो कला शैलियां, two art style, two art style थी जिसमें महात्मा बुद्ध की मूर्तियां बनाई गईं। तो एक को कहा गया मथुरा कला, मथुरा आर्ट। इसको मथुरा आर्ट इसलिए कहा गया क्योंकि इस कला का केंद्र मथुरा था। और एक थी गांधार आर्ट, गांधार कला, एक थी गांधार आर्ट, ठीक है, गांधार कला। अब जो मथुरा आर्ट है ये स्वदेशी कला या इंडिजिनस आर्ट मानी जाती है, यानी इस पर स्वदेशी प्रभाव था, इस पर इंडिजिनस इंपैक्ट था। तो इसका मतलब देश के ही चीजों से प्रभावित थी ये। लेकिन जो गांधार कला था इस पर विदेशी प्रभाव था, यानी इस पर फॉरेन इंपैक्ट भी दिखाई देता है। और खासकर इसमें विदेशी प्रभाव कैसे दिखाई देता है, तो आप देखेंगे इसमें महात्मा बुद्ध की जो मूर्तियां हैं, इसमें महात्मा बुद्ध की मूर्तियां, महात्मा बुद्ध की मूर्तियां, स्टैचूज यूनानी देवता, यूनानी देवता अपोलो की नकल पर बनाई गई। यूनानी देवता अपोलो की नकल पर बनाई गई, नकल पर बनाई गई, यूनानी देवता अपोलो की नकल। तो यूनान में, ग्रीस में एक देवता थे, एक ग्रीक गॉड थे, उनका नाम था अपोलो।
ग्रीक गॉड अपोलो के मॉडल पर इसे बनाया गया। अब इसी से आप जान सकते हैं कि गांधार कला पर कौन से कला का प्रभाव था, तो इस पर ग्रीक आर्ट का इंपैक्ट था, यानी यूनानी कला का प्रभाव था। इतनी बातें अगर बच्चों आपको मालूम है तो इस प्रश्न का उत्तर आप निकाल सकेंगे, क्योंकि पूछा गया था गांधार कला किन दो कलाओं का संयोजन है, तो इसमें एक इंडो तो इफेक्ट है ही है, ग्रीक इफेक्ट भी इसमें है, तो आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन। तो जिन लोगों ने भी बी ऑप्शन चुना है वो बिल्कुल सही। ठीक है, तो अब अगले प्रश्न की तरफ बढ़ा जाए। हम्म, ग्रेको रोमन बौद्ध आर्ट के किस नाम से जाना जाए? भारतीय कला का वो कौन सा स्कूल है जिसे यहां पर हम ग्रेको रोमन बौद्ध आर्ट के नाम से भी जानते हैं? तो अभी थोड़ी देर पहले ही हम लोग इस पर बात कर रहे थे, इसी को गांधार कला कहा गया, तो ऑप्शन सी हो जाए। इसका भी उत्तर आप दे सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ मूव करते हैं। मथुरा कला विद्यालय की आकृतियां संगमरमर से बनी होती थी, ईंटों से बनी होती थी, धब्बेदार लाल पत्थर से बनी होती थी या ग्रेनाइट से बनी होती थी। तो ध्यान दीजिएगा, जो ग्रीको रोमन आर्ट था उसमें तो मार्बल का यूज मिलता भी है, लेकिन जो मथुरा कला विद्यालय था, मथुरा कला शैली थी, जो स्वदेशी कला थी, इसमें धब्बेदार लाल पत्थर का स्पॉटेड रेड स्टोन्स का इस्तेमाल किया गया। तो इस प्रश्न का उत्तर बच्चों सी हो जाए। यानी ध्यान दीजिएगा कि जो मैंने आपसे कहा गांधार कला थी, ये विदेशी प्रभाव में थी, और गांधार कला इसका नाम क्यों पड़ा है? क्योंकि इसका जो प्रभाव क्षेत्र था वो गांधार था। गांधार रीजन में ही ये ज्यादातर मूर्तियां बनाई गईं और इसमें संगमरमर का प्रयोग दिखाई देता। लेकिन जो मथुरा कला स्वदेशी कला थी, इसमें स्पॉटेड स्टोन्स का यूज किया गया है और रेड स्टोन्स इसमें प्रयोग किए गए। तो आंसर आपको लगाना है सी ऑप्शन। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन कनिष्क के राजवैद्य थे? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन कनिष्क के राजवैद्य थे? फटाफट उत्तर दीजिए बच्चों आप। तो <clears throat> कनिष्क के राजवैद्य को लेकर प्रश्न पूछा गया। इस पर कभी-कभी इस तरह के प्रश्न आते हैं, जैसे आप नोटिस करें वसुमित्र कौन थे? तो वसुमित्र जो चौथी बौद्ध संगीति हुई थी, चौथी बौद्ध संगीति, फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी, उसके अध्यक्ष थे, उसके अध्यक्ष थे, चेयरपर्सन थे। तो फोर्थ काउंसिल के चेयरपर्सन थे और ये भी कनिष्क के संरक्षण में थे। बौद्ध विद्वान हो गए। नागार्जुन भी एक बौद्ध विद्वान थे, ये भी एक बौद्ध विद्वान थे और इन्हें सातवाहन वंश के राजाओं का संरक्षण प्राप्त हुआ था। तो सातवाहन वंश के राजाओं के समय नागार्जुन जैसे महत्वपूर्ण बौद्ध विद्वान हुए। चरक एक चिकित्सक थे, यानी एक डॉक्टर थे और इन्हें भी कनिष्क का संरक्षण प्राप्त था और यही इनके राजवैद्य थे। तो ऑप्शन सी यहां पर आंसर हो जाएगा। फिर कनिष्क के समय ही ध्यान रखिएगा, चरक के अलावा सुश्रुत नाम के भी एक चिकित्सक हुए। ये शल्य चिकित्सक थे, यानी सर्जन थे। तो शल्य चिकित्सा का मतलब होता है सर्जरी। ये सर्जन थे, कनिष्क के समय के सबसे महान सर्जन हुए सुश्रुत। तो सुश्रुत और चरक नाम याद रखिएगा। चरक ने एक चिकित्सा पर ग्रंथ लिखा है, एक ग्रंथ लिखा है, उसका नाम है चरक संहिता। तो चरक संहिता में चिकित्सीय उपचार के बारे में बहुत सारी जानकारी दी गई है और ये कनिष्क के समय के उनके कोर्ट डॉक्टर थे, उनके राजवैद्य थे। तो कोर्ट फिजिशियन कौन थे? आंसर क्या लगाएंगे? चरक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, सातवाहन साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? सातवाहन साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? देखिए, आपको यहां पर एक और जानकारी दे दूं कि जो सातवाहन साम्राज्य है, ये साम्राज्य बेसिकली दक्कन में स्थापित हुआ था, डेक्कन में ये स्टैब्लिश हुआ था। और दूसरी बात ये ध्यान रखिएगा कि इसमें आप पाएंगे जो इनकी राजधानी स्थापित हुई थी वो थी प्रतिष्ठान। प्रतिष्ठान या इस जगह का एक नाम पैठन भी मिलता। तो प्रतिष्ठान एक प्लेस का नाम है, यहीं पर इनकी कैपिटल थी और ये एरिया पड़ता है महाराष्ट्र में। तो महाराष्ट्र के प्रतिष्ठान में सातवाहन साम्राज्य स्थापित किया गया और इस साम्राज्य के जो संस्थापक थे इनका नाम था शिमुक। और इस वंश में जो सबसे महान राजा हुआ उसका नाम था गौतमी पुत्र सातकर्णी। तो गौतमी पुत्र सातकर्णी इसमें सबसे महान शासक हुए, सबसे महान, ना कि ये फाउंडर थे बल्कि ये ग्रेटेस्ट रूलर थे। तो जो प्रश्न पूछा गया बच्चों उसके अनुसार आपको आंसर सिमुक लगाना है, यानी ऑप्शन बी लगाना है। और अगर आएगा कि सबसे महान कौन शासक हुआ, ग्रेटेस्ट रूलर कौन हुआ, तो गौतमी पुत्र सातकर्णी। और ये हाल नाम का भी एक राजा हुआ जिसने गाथा सप्तशती नाम की एक पुस्तक लिखी। तो एक यहां पर उपन्यास है जो सातवाहन राजा हाल द्वारा लिखा गया, गाथा सप्तशती, ये प्राकृत भाषा में लिखा गया, प्राकृत लैंग्वेज में, जो इनकी राजकीय भाषा थी।
ये जितने भी तथ्य मैं आपको बोलकर बता रहा हूं, आप सुन रहे हैं, ये इसलिए सिर्फ कि आपके एग्जाम में अगर ऐसा कोई प्रश्न आए तो सुने हुए स्टेटमेंट से आप यहां पर ऑप्शन देखकर सही कर सके। तो ज्यादा से ज्यादा चीज बताने की कोशिश है, पढ़ाने की नहीं, क्योंकि जीएस पढ़ने के लिए आपको एक पर्याप्त समय चाहिए। 25 दिन में कभी भी पूरे जीएस को समग्र रूप से हम पढ़ नहीं सकते, लेकिन समग्र रूप से उसका रिवीजन कर सकते हैं, हर एक टॉपिक को टच कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं हम लोग मौर्यों पर भी प्रश्न हल कर रहे हैं, हम लोग मौर्योत्तर पर भी प्रश्न हल कर रहे हैं, हम लोग गुप्त काल के भी कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को ले रहे हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो इसका उत्तर आपको सिमुक लगाना है। तो अगर एग्जाम में आ जाए सातवाहनों की राजधानी, तो प्रतिष्ठान महाराष्ट्र में है, फाउंडर तो सिमुक है, और सबसे ग्रेटेस्ट रूलर कौन है तो गौतमीपुत्र सातकर्णी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अवेस्ता जिसे जेंद अवेस्ता, इसे सही कर लीजिएगा, यह है जेंद अवेस्ता, जिसे जेंद अवेस्ता भी कहा जाता है, किसकी पवित्र पुस्तक है? अवेस्ता जिसे जेंद अवेस्ता भी कहा जाता है, किस धर्म की पवित्र पुस्तक है? तो देखिए आप सब जानते हैं कि बौद्ध धर्म के पवित्र ग्रंथों में तो त्रिपिटक का नाम आता है, तो ये तो आंसर हो नहीं सकता है। जैन धर्म के साहित्य को अंग कहा जाता है, ये भी नहीं हो सकता है। और यहां अब बचा जोरेस्ट्रस धर्म और जुडिज्म धर्म, यहूदी धर्म। तो जरथुस्त्र ये ईरान का एक बहुत पवित्र धर्म था और ईरान में एक प्रॉफिट हुए, उनका नाम था जरथुस्त्र। इन्होंने ही यहां अपने उपदेश जो दिए उसमें संकलित है जींद अवेस्ता, यानी ये पारसियों की पवित्र पुस्तक है, पारसियों का पवित्र ग्रंथ है पर्शियंस का। तो जेंद अवेस्ता का संबंध इस धर्म से है, ऑप्शन ए यहां पर करेक्ट हो जाएगा। तो आज के सेशन का हम लोग अंतिम प्रश्न लेते हैं और इसी के साथ आपका आज का सेशन मैं समाप्त करूंगा। और फिर बच्चों आपको याद दिला दूं कि कल भी इतिहास पर ही आपका सेशन है, लेकिन हिस्ट्री के अगले सेगमेंट की हम लोग बढ़ेंगे आगे, वो होगा मेडिवल हिस्ट्री। तो कल आप सब जो प्रश्न हल करेंगे यहां सेशन में, वो आपको मेडिवल हिस्ट्री पढ़कर आना है, प्री मेडिवल एज से लेकर पूर्व मध्यकाल से लेकर के और सल्तनत काल तक का पूरा इतिहास पढ़ लीजिएगा। तो प्री मेडिवल एज और सल्तनत एज, ये दो टॉपिक मैं कवर करूंगा कल, और उसके बाद आगे मुगल एज हम लोग पढ़ेंगे, फिर मॉडर्न हिस्ट्री की तरफ मूव कर जाएंगे। तो इस तरह से अगले चार दिनों तक आप हिस्ट्री पर ही ये सेशन देखते रहेंगे और इस तरह से पूरे सप्ताह हिस्ट्री हम लोग पूरा तैयार करेंगे एक एक टॉपिक के अनुसार। तो पहले इस प्रश्न का आप उत्तर दे दें। प्रश्न है, घटोत्कच जिसने 290 से 305 ईस्वी में राज्य किया था, किस साम्राज्य का राजा था?
अब तक आपने प्रश्न पढ़ लिया होगा, उम्मीद करता हूं कि आप सबने उत्तर भी लगा लिया होगा। तो बहुत सरल सा प्रश्न बच्चों पूछा गया है। देखिए, आपको मैं यहां पर एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दे दूं <clears throat> कि कुषाणों के पतन के बाद, कुषाणों के पतन के बाद after decline of Kushans, after decline of Kushans, Madhya Bharat में, मध्य भारत में तथा उत्तर भारत में तथा उत्तर भारत में, नॉर्दर्न इंडिया में गुप्त साम्राज्य की स्थापना हुई। गुप्त साम्राज्य या गुप्ता एम्पायर की फाउंडेशन पड़ी। गुप्ता एम्पायर की फाउंडेशन पड़ी, गुप्त साम्राज्य की स्थापना हुई। अब इसमें संस्थापक या फाउंडर किसे माना जाता? अगर हम फाउंडर की बात करें तो फाउंडर माना गया है जिस शख्सियत को, उसका नाम है श्रीगुप्त। श्रीगुप्त, श्रीगुप्ता को इसका फाउंडर माना गया। माना जाता है कुषाणों का ही सबॉर्डिनेट था, मंत्री था या उनका सामंत था, लेकिन जब कुषाण कमजोर पड़ गए तो ये इंडिपेंडेंट हो गया। फिर श्रीगुप्त का सक्सेसर हुआ, उसका नाम था घटोत्कच, इसका बेटा। तो घटोत्कच फिर राजा बन गया, भीम का बेटा नहीं, ये ऐतिहासिक व्यक्ति है, हिस्टोरिकल, महाभारत के पात्र घटोत्कच नहीं है। तो घटोत्कच एक महाभारत में भी पात्र है, कैरेक्टर है, जो भीम के बेटे हुए, भीम और हिडिंबा के। तो यहां श्रीगुप्त का बेटा घटोत्कच था जो इसका सक्सेसर बना, और इसी घटोत्कच का बेटा हुआ था जिसका नाम था चंद्रगुप्त प्रथम। चंद्रगुप्त फर्स्ट इसी के बेटे हुए, जो कि वास्तविक संस्थापक माने जाते, रियल फाउंडर माने जाते गुप्ता डायनेस्टी के। तो ये जो श्रीगुप्त और घटोत्कच है, इनके नाम के आगे एक टाइटल मिलती है महाराज। इनके नाम के आगे एक टाइटल मिलती है महाराज, लेकिन चंद्रगुप्त प्रथम की टाइटल मिलती है महाराजाधिराज। महाराजाधिराज इसकी उपाधि मिलती है, जिससे यह लगता है कि उस समय चंद्रगुप्त प्रथम वो बाकी आस पड़ोस के सभी राजाओं का ओनर बन गया था, यानी बाकी राजा उसके सबॉर्डिनेट हो गए, और इसीलिए चंद्रगुप्त प्रथम तक आते आते गुप्त साम्राज्य की सत्ता स्थापित हो गई। तो भले ही फाउंडर श्रीगुप्त थे, लेकिन इसको रियल क्रेडिट दी जाती इसके फाउंडेशन की चंद्रगुप्त प्रथम को। तो जो घटोत्कच का यहां प्रश्न है पूछा गया, ये किस साम्राज्य का राजा था, तो अब नो डाउट आप यहां पर आंसर लगाने की स्थिति में हैं। क्या आंसर लगाएंगे कि ये गुप्त साम्राज्य का राजा था, यानी ऑप्शन ए इसमें सही होगा।
तो बच्चों, इस तरह से आज के सेशन में आप सबने एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री में आगे के चैप्टर्स पर 50 क्वेश्चन सॉल्व किए। ऐसे कल हम लोगों ने एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री के कुछ चैप्टर्स पर 40-50 प्रश्नों को हल किया था। ये कहने के लिए प्रश्नों की संख्या ये है, लेकिन हमने इसके माध्यम से सैकड़ों चर्चाएँ की हैं, सैकड़ों तथ्यों को हमने देखा। तो आप एंशिएंट हिस्ट्री पर अब तक लगभग कुछ नहीं तो 500-600 फैक्ट कवर कर चुके हैं। और कल की क्लास में मैं मेडिवल हिस्ट्री कराने वाला हूं, मध्यकालीन इतिहास, जिसमें मैं आपको प्री मेडिवल एज और सल्तनत एज के क्वेश्चंस दूंगा। तो उम्मीद करता हूं आप सबको ये सेशन बहुत पसंद आ रहा होगा, और अगर ऐसा है तो आप कल तैयारी करके मेरी क्लास में आएंगे और आप कोशिश करेंगे कि ज्यादा से ज्यादा प्रश्नों का उत्तर दें और ये देखें कि आपके कितने उत्तर सही हुए। लेकिन अगर आप सही भी नहीं कर पाते हैं तो कोई बात नहीं, आप कुछ सीखेंगे ही, और इस तरह से हम 25 दिनों तक निरंतर इस मिशन में लगे रहेंगे जिससे टीयर वन एग्जाम में बहुत बेहतर कर सकें। तो इसी के साथ आज के सत्र को मैं समाप्त करता हूं। आप सबको मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद कि आप इतने धैर्य के साथ मेरे साथ लगे रहे। इस प्यार और सम्मान के लिए आप सबका मैं शुक्रगुजार हूं। धन्यवाद।